Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. So today we are going to start a new chapter in our class 12 physics and the name of the chapter is electromagnetic induction. So जब हम इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं तो कुछ बेसिक बातें हम जानते हैं कि सबसे पहले ऑयस्टर्ड ने जो एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने बताया कि जब कोई किसी कंडक्टर में से करंट फ्लो कराया जाता है तो उसके कारण सराउंडिंग में एक मैग्नेटिक फील्ड हमें मिलता है। क्या ये बेसिक बात हम जानते हैं? यस, ये बेसिक बात हम लोग जानते हैं कि भैया उन्होंने बताया कि जब किसी कंडक्टर में से करंट फ्लो कराया जाता है तब हमें क्या मिलता है? मैग्नेटिक फील्ड मिलता है उस कंडक्टर के सराउंडिंग रीजन में। उसके बहुत सारे एग्जाम्पल हम लोगों ने देखे हुए हैं। मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म जो चैप्टर है उसके अंदर में उसका बेसिक नाम जो है वो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट ही होता है, लेकिन हमारी एनसीईआरटी कहती है मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, तो हम उसी बेसिस पर उसे पढ़ते हैं। और हम लोगों ने अलग-अलग कंडक्टर के कारण, शेप के कारण मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्मूले हम लोगों ने सीखे हुए हैं। उसके बाद में हमारे पास में एक साइंटिस्ट और आए, माइकल फैराडे करके साइंटिस्ट आए, तो उन्होंने बोला कि भैया इसका कन्वर्स जो है वो भी सत्य है, मतलब कि करंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड मिलता है, ये बात सत्य है, लेकिन हमें मैग्नेटिक फील्ड से क्या करंट मिल सकता है? हाँ, ये भी मिल सकता है और इसके लिए कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी परफॉर्म किए गए हैं। लेकिन अब ये जो चैप्टर है electromagnetic induction, this chapter basically links current and magnetism in other way round. मतलब मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में हमने क्या देखा कि किसी कंडक्टर में से जब करंट फ्लो कराया जाता है <coughs> तो हमें मैग्नेटिक फील्ड मिलता है। ये हमने देख चुके हैं, ये हम देख चुके हैं बिल्कुल। लेकिन उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए और उन्होंने बोला कि जब किसी कॉइल में से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, सर ये मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है? ये वही सेम टर्मिनोलॉजी है जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आपने इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ी है, बिल्कुल वैसी ही टर्मिनोलॉजी है जिसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, लेकिन थोड़ा सा यहां पर सब्र रखिए, उसके बाद करेंगे। नाउ उन्होंने क्या बोला भैया, उन्होंने ये बोला कि जब किसी कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स जब चेंज होता है, किसी कॉइल से पास होने वाला मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, तो उस कॉइल में या तो करंट इंड्यूस होता है या ईएमएफ इंड्यूस होता है, प्रोवाइडेड कि जो करंट लूप है, जो लूप है, जो कंडक्टिंग लूप है, वो क्लोज है या ओपन है। मतलब वो कह रहे हैं कि जब किसी कॉइल में से मैग्नेटिक फील्ड, जो उस कॉइल में से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास हो रही हैं, यदि वो परिवर्तित हो, लगातार टाइम के साथ में क्या हो, चेंज हो, तो हमें मिलता है क्या, उस कॉइल में करंट इंड्यूस हो जाता है, प्रोवाइडेड that कि कॉइल क्या है, क्लोज है। और यदि ओपन है, मतलब वो ज्वाइन नहीं है, तो उसके सिरों पर, उसके जो टर्मिनल्स बन रहे हैं उस पे हमें मिलता है एक ईएमएफ, जिसे हम कहते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ। साथ में उन्होंने बताया कि ये जो इंड्यूस करंट मिल रहा है ये तब तक ही मिल रहा है जब तक कि इस कॉइल में से पास होने वाला जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो चेंज हो रहा है। जब तक कि इस कॉइल में से पास होने वाला ये जो फ्लक्स है, magnetic flux, that is nothing but the magnetic field lines, जब तक ये चेंज हो रही हैं तब तक ही हमें वहां पर ईएमएफ या करंट मिलने वाला है, ये उन्होंने बताया। सो ये ठीक है, लेकिन ये जो चैप्टर का जो नाम लिखा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन आखिर चीज क्या है। लेकिन इसको समझने से पहले मैं, देखो मेरे पास में दो पॉइंट हैं। क्या दो पॉइंट है? एक तो ये है कि मैं पहले मैग्नेटिक फ्लक्स को आपको सीधा लेके जाऊं, दूसरा पॉइंट ये है कि मैं आपको एनसीईआरटी यहां पर दिखलाऊं और उस एनसीईआरटी के बेसिस पर हम कुछ डिस्कशन करें। सो, मैं चाहूंगा कि आप पहले एक बार एनसीईआरटी को देख लें। देखो मेरे पास में दो दो एनसीईआरटी हैं, ठीक है। ये है आपकी पुरानी वाली एनसीईआरटी और यहां पर ये है नई वाली एनसीईआरटी। सर आपको कैसे पता लगा? देखो यहां पर एक वर्ड लिखा है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं, थोड़ा सा ये चल रहा है, रैशनलाइज 2023 2024। और यदि मैं यहां पर देखता हूं तो 2022 2023 लिखा हुआ है, ठीक है। हम इसी वाली एनसीईआरटी को प्रेफर करेंगे क्योंकि नई वाली एनसीईआरटी में कुछ चीजें बस काटी गई हैं, नया कुछ एड ऑन नहीं किया गया है, ठीक है। तो अब मैं इसको क्यों लेके आ रहा हूँ, ताकि आपको एक आइडिया मिले कि भैया हम जो पढ़ रहे हैं वो एनसीईआरटी पर ही बेस्ड है, ठीक है। तो क्या है, देखो शुरुआत कैसे करी उन्होंने, शुरुआत करी है भैया कि जो इलेक्ट्रिसिटी है और मैग्नेटिज्म है उसको सबसे पहले सेपरेट और अनरिलेटेड फिनोमिना माना जाता था। शुरुआत में इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को एक साथ नहीं माना जाता था, दोनों को अलग-अलग फिनोमिना माना जाता था। लेकिन in the early decades of 19th century, experiments on electric current by Oersted, Ampere and few others established the fact that electricity and magnetism are interrelated. 19th century के आसपास में ओएस्टर्ड, एम्पियर और बहुत सारे कुछ लोगों ने कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए और उसके बेसिस पर उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म जो है वो इंटर रिलेटेड है। उन्होंने पाया कि भैया moving electric charges produces magnetic field, तो जो चलता हुआ चार्ज है, moving electric charges produces magnetic field, आ गया, moving electric charges produces magnetic field. तो वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, इस पर कई बार आपको सवाल देखने को मिलेंगे, है ना। For example an electric current deflects a magnetic compass needle place in the vicinity. इसका एग्जाम्पल उन्होंने क्या दिया है कि भैया इलेक्ट्रिक करंट जो है वो मैग्न, उसके पास में यदि आपने किसी मैग्नेटिक कंपास नीडल को रखा है तो वो क्या होती है, उसमें डिफ्लेक्शन आता है, वो हिलती है, वो एक जगह स्थिर नहीं रह पाती है। फिर सवाल आता है कि क्या इसका उल्टा भी पॉसिबल है, क्या इसका उल्टा भी संभव है, मतलब क्या चलती हुई मैग्नेट एक इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस कर सकती है। ये एक सवाल स्वाभाविक सी बात है, मन में आया, साइंटिस्ट है उनके मन में तो बहुत सारी चीजें आती रहती हैं, तो उनके मन में यह सवाल आया। फिर सवाल क्या कि क्या does the nature permit such a relation between electricity and magnetism, क्या प्रकृति हमें इलेक्ट्रिसिटी मतलब विद्युत धारा या विद्युत करंट, करंट और मैग्नेटिज्म को रिलेट करने का परमिशन देती है या नहीं देती है? तो आंसर is yes. इसके लिए माइकल फैराडे ने इंग्लैंड में और जोसेफ हेनरी ने यूएसए में 1830 के आसपास कुछ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए और उन्होंने कुछ क्या दिखलाया कि जब क्लोज कॉइल्स को, क्लोज कॉइल्स को वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड में, ऐसा मैग्नेटिक फील्ड जो लगातार चेंज हो रहा है उसमें रखा जाता है, तो उस क्लोज कॉइल में क्या हुआ, करंट इंड्यूस हुआ। उसमें क्या आया, करंट इंड्यूस हुआ, मतलब करंट फ्लो होने लगा। ये उन्होंने यहाँ पर बतलाया। अब देखो ये चीजें मैं ओरली भी आपको सारी बोल सकता हूँ, लेकिन सवाल क्या है ना कि जो आपका भरोसा है, बायोमेंटर्स है तो भरोसा है हम कहते ना, तो बायोमेंटर्स पे आपका भरोसा मजबूत होना चाहिए कि भैया कि एनसीईआरटी चल रही है हमारे सामने, तो इसलिए मैं इसको दिखा रहा हूँ। लेकिन वैसे आप सब लोग जानते होंगे कि मुझे ये सब चीजें पसंद नहीं है एनसीईआरटी को दिखाना एग्जैक्टली, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, बच्चों को लगता है कि सर बोल तो रहे इतनी सारी चीजें लेकिन दिख कहाँ रही हैं, नोट्स में नहीं दिख रही हैं। एनसीईआरटी की चीजें हैं उनको जिनको मैं बोलता हूँ। तो भैया इस चैप्टर में हम यही सब चीजें पढ़ने वाले हैं। अब ऐसा फिनोमिना जिसमें मैग्नेटिक फील्ड को परिवर्तित करके इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस किया जाता है उसे कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। उसे क्या कहा जाता है? Electromagnetic induction. So the phenomena in which electric current is generated by varying magnetic field is appropriately called as electromagnetic induction. तो फिर उसके बाद क्या हुआ, जब फैराडे ने पहली बार पब्लिक में अपनी इस डिस्कवरी को दिखाया कि भैया मैग, बार मैग्नेट और वायर लूप के अंदर में बार मैग्नेट को चलाने से उस लूप के अंदर में छोटा सा करंट प्रोड्यूस होता है, तो उससे एक सवाल पूछा गया इसका उपयोग क्या है, what is the use, इसका प्रयोग उपयोग क्या है, क्या फायदा है इसका। तो उन्होंने बोला कि भैया नए न्यू बॉर्न बेबी का क्या यूज होता है, वैसे ही इसका यूज है। और ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो फिनोमिना है ये सिर्फ थियोरेटिकल ही नहीं प्रैक्टिकल भी अपने काम का है। अपने काम का है मतलब हायर लेवल पे काफी काम का आता है। एक ऐसा, ऐसे वर्ल्ड को इमेजिन कीजिए जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, लाइट नहीं है, ट्रेन नहीं है, टेलीफोन नहीं है, पर्सनल कंप्यूटर नहीं है, तो भैया ये सारी जो चीजें हो पाई हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसी के बेसिस पर हो पाई हैं। तो फैराडे और हेनरी के एक्सपेरिमेंट्स को हम यहाँ पर दिखा रहे हैं। और सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक्सपेरिमेंट नंबर 6.1। ये यहाँ पर इनके बारे में बतलाया गया, जोसेफ हेनरी, ठीक है, उनके बारे में यहाँ पर बतलाया गया, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। क्या नई एनसीईआरटी में भी दिया गया है? तो देखो ये सब चीजें देखो एज it is चल रही है नई एनसीईआरटी और पुरानी एनसीईआरटी में, तो दोनों को मैं साथ में ही लेके चल रहा हूँ ताकि आप लोगों को ऐसा ना लगे कि सर पुरानी एनसीईआरटी से पढ़ाना क्यों प्रेफर कर रहे हैं। रीजन यही है, पुरानी एनसीईआरटी में कंटेंट थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है। चलो तो एक्सपेरिमेंट नंबर 6.1 पे हम बात करते हैं।
क्या है एक्सपेरिमेंट नंबर 6.1? देखो उन्होंने क्या किया, ये यहाँ पे एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, एक इन्होंने ली कॉइल, कॉइल का नाम दिया C1, coil का नाम क्या लिया C1, इसको कनेक्ट किया गैल्वेनोमीटर से, इसको कनेक्ट किससे किया, गैल्वेनोमीटर से। एक बार मैग्नेट ली, नॉर्थ पोल साउथ पोल दिख रहा होगा। अब इस बार मैग्नेट को इसके पास में लेकर के आए, बार मैग्नेट को इसके पास में लेकर के आए। तो जब बार मैग्नेट को इसके पास में लेकर के आए तो उन्होंने पाया कि गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हुआ, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हुआ। तो पास में लेके आए तो डिफ्लेक्शन हुआ, जैसे ही रोका तो डिफ्लेक्शन खत्म हो गया, गैल्वेनोमीटर में कोई रीडिंग नहीं आ रही, जीरो हो गया। फिर उसको दूर लेके गए तब भी गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हुआ, लेकिन इस बार जो डिफ्लेक्शन था वो पहले की तुलना में क्या था, उल्टा था। मानो यदि पहले लेफ्ट में है तो इस बार राइट में हुआ। फिर उन्होंने मैग्नेट को की डायरेक्शन को बदला, नॉर्थ की जगह साउथ पोल, साउथ की जगह नॉर्थ पोल किया। फिर उसको पास में लेके आए, दूर में लेके गए। तो भैया उन्होंने देखा कि जब कभी भी इस मैग्नेट की मोशन यहाँ पर हो रही है, जब कभी भी यहाँ पर मैग्नेट में मोशन हो रही है तो इस कॉइल में से डेफिनेटली करंट फ्लो हो रहा है, क्योंकि गैल्वेनोमीटर में तब तक डिफ्लेक्शन मिल रहा है, तब जब तक ये मैग्नेट यहाँ पर मूव कर रही है तब तक इसमें गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ रहा है। और गैल्वेनोमीटर वो डिवाइस है जो किसी भी सर्किट के अंदर में करंट को डिटेक्ट करने का काम करता है। गैल्वेनोमीटर वो डिवाइस है जो किसी भी सर्किट के अंदर में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है ये डिटेक्शन का काम करता है कि हां कितना आ रहा है वो नहीं बताएगा। उसके लिए गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना रहता है। और कैसे कन्वर्ट करते हैं एमीटर में, तो पैरेलल में एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देते हैं तो गैल्वेनोमीटर एमीटर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और कैलिब्रेशन करना रहता, वो सारी चीजें बात की है, वो आपने पहले भी पढ़ी हुई है, लेकिन अभी हम समझते हैं इस पर। तो इन्होंने क्या लिखा देखो, अब देखो जो मैंने चीजें ओरली बोली है वही उन्होंने यहाँ पर लिखी हुई है कि भैया एक कॉइल C1 को दिखाया गया है जिसे गैल्वेनोमीटर जी से कनेक्ट किया है। जब बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल को इस कॉइल की तरफ धकेला जाता है तो गैल्वेनोमीटर का जो पॉइंटर है उसमें डिफ्लेक्शन आता है, जो ये बतलाता है कि इस कॉइल में से करंट फ्लो हुआ है। नाउ ये डिफ्लेक्शन तब तक ही रहता है जब तक कि बार मैग्नेट मोशन में है, मतलब बार मैग्नेट चल रही है। जैसे ही बार मैग्नेट को रोका जाता है, हेल्ड स्टेशनरी रोका जाता है, तो गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आता है। जब इस बार मैग्नेट को इस कॉइल से दूर धकेला जाता है, दूर खींचा जाता है, तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आता है। लेकिन ये जो डिफ्लेक्शन आया है वो पहली की तुलना में अपोजिट डायरेक्शन में आता है, जो ये बतला रहा है कि करंट की डायरेक्शन क्या हो चुकी है, रिवर्स हो चुकी है। उसी प्रकार से जब बार मैग्नेट के साउथ पोल को कॉइल की तरफ या कॉइल से दूर खींचा जाता है तब भी गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आता है, और ये डिफ्लेक्शन नॉर्थ पोल में जो डिफ्लेक्शन मिले थे उसकी तुलना में क्या है, उल्टे हैं, बराबर। तो नॉर्थ पोल को जब पास ले जा रहे थे तो जो डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन आई थी उस डायरेक्शन की अपोजिट कौन सी आ रही है जब साउथ को पास ले जा रहे हैं, ठीक है। तो भैया इस पर आपका सवाल बनाए जा सकते हैं, ठीक है। Now further the deflection is found to be larger when the magnet, जब और देखा गया तो उन्होंने पाया कि जब बार मैग्नेट को उस कॉइल की तरफ तेजी से खींचा जाता है या धकेला जाता है तो डिफ्लेक्शन ज्यादा हो जाता है, और ज्यादा डिफ्लेक्शन का मतलब है कि उस कॉइल में से करंट भी क्या हुआ है, ज्यादा फ्लो हुआ है। इसी प्रकार से जब हम बार मैग्नेट को फिक्स कर दें और कॉइल को चलाएँ बार मैग्नेट की तरफ तो उसमें भी वैसे ही इफेक्ट आते हैं, मतलब गैल्वेनोमीटर में अभी भी फिर से डिफ्लेक्शन हमें देखने को मिलते हैं। तो इससे पता चलता है कि बार मैग्नेट और कॉइल के बीच की जो रिलेटिव मोशन है वो रिस्पॉन्सिबल है इस कॉइल में से करंट के फ्लो होने के लिए। This is your experiment number one जो यहां पर किया गया है। फिर अगला है एक्सपेरिमेंट नंबर 6.2। अब इन्होंने क्या किया, बार मैग्नेट को रिप्लेस किया है सेकंड कॉइल से, जिसे बैटरी से कनेक्ट किया है और एक कांस्टेंट करंट यहां पर फ्लो किया है, ये वाला। तो अब इसमें इन्होंने क्या किया कि भैया इसको बैटरी से कनेक्ट किया और बैटरी से कनेक्ट करके इसमें से कांस्टेंट करंट फ्लो करवाया। किसमें से भैया, कॉइल नंबर सी टू से। अब कॉइल नंबर सी टू से करंट फ्लो हुआ, मतलब इसमें से एक मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है, जैसे बार मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड है। तो जब कॉइल सी टू को सी वन की तरफ लेके जाया जाता है या उससे दूर धकेला जाता है, तब भी हमें कॉइल सी वन से अटैच्ड गैल्वेनोमीटर में क्या मिलता है, डिफ्लेक्शन मिलता है। और यही कहानी है कि जब कॉइल सी टू को इधर लेके जा रहे थे, जो डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन थी वो अपोजिट हो जाएगी जब कॉइल सी टू को कॉइल सी वन से दूर लेके जाएँगे। पास जाने पर जो डिफ्लेक्शन है, दूर जाने पर वो डिफ्लेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में हो जा रहा है, ठीक है। ये चीजें मैं बिल्कुल आपको ओरली उसमें बंद करके बना सकता हूं, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। नाउ फिर से एक्सपेरिमेंट नंबर, uh, 6.3, इसमें उन्होंने क्या किया, ये जो दोनों एक्सपेरिमेंट थे वो रिलेटिव मोशन से रिलेटेड थे। एक्सपेरिमेंट नंबर सी थ्री में उन्होंने क्या किया, सेम ऐसा ही एक्सपेरिमेंट किया, बस इस बार उन्होंने यहाँ पर क्या लगा दी, की लगा दी। क्या लगा दी, की लगा दी। और उन्होंने बताया कि भैया कि relative motion is not an absolute requirement. अब यहाँ समझना, इस पर थियोरेटिकल सवाल बनाया जा सकता है कि सिर्फ रिलेटिव मोशन का होना जरूरी नहीं है कि सिर्फ रिलेटिव मोशन हो तभी आपको इसमें करंट मिल रहा है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। उन्होंने क्या किया भैया, यहाँ पर कॉइल लगाई, यहाँ पर एक की लगा दिया और स्टेशनरी रख दिया। जैसे ही हम यहाँ पर की को टैप करते हैं, की को टैप करते हैं तो क्या होगा, की को टैप करते ही सर्किट कंप्लीट हुआ। तो जैसे ही टैप करते हैं तो इंस्टेंटेनियसली इसमें एक डिफ्लेक्शन आता है और की वहाँ पे पूरी होने के बाद में, डिफ्लेक्शन आने के बाद में खत्म हो जाता है। फिर जब डिस्कनेक्ट करते हैं तब भी एक डिफ्लेक्शन आता है। तो यहाँ से इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू उन्होंने ये सारी बातें यहाँ पर बतलाई। और फिर एक और चीज बताई उन्होंने कि यदि हम इस कॉइल के अंदर में एक आयरन की रॉड को इंसर्ट करा दें इसके एक्सिस के अलोंग, तो भैया जो डिफ्लेक्शन है वो इंक्रीज हो जाता है। तो याद रखना ये भी एक छोटा सा पॉइंट है। It is also observed that the deflection increases dramatically when an iron rod is inserted into the coil along their axis. उस उन एक्सिस के अलोंग में जब आप एक आयरन की रॉड डाल दोगे तो उससे डिफ्लेक्शन जो है वो काफी हद तक बढ़ जाता है। इसके बाद का टॉपिक है आपका मैग्नेटिक फ्लक्स वाला। देखो ये सेम एक्सपेरिमेंट 6.1, 6.2, 6.3 सब चल रहे हैं, बस अंतर किस चीज का आ रहा है कि यहाँ पर देखो ये मैग्नेटिक फ्लक्स पेज नंबर 156 पे आ रहा है, यहाँ पर 206 पे आ रहा है। मतलब कटिंग छटिंग हुई है बहुत ज्यादा संख्या में, बहुत अधिक संख्या में कटिंग छटिंग यहाँ पर हुई है पुराने चैप्टर्स में से। मैं अब अपना बेसिक है, हम अपनी टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। ये एनसीईआरटी के एक्सपेरिमेंट्स बस मैंने यहाँ पर आपको दिखलाए हैं और now we continue to our chapter, ठीक है। और हम सबसे पहले बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की डेफिनेशन से, जो मैंने वहाँ पर भी देखी है। क्या है the phenomena, किस चीज का फिनोमिना, किसी कॉइल में से करंट या ईएमएफ का इंड्यूस होने का फिनोमिना कब, जब उससे एसोसिएटेड मैग्नेटिक फ्लक्स को क्या किया जाता है? परिवर्तित। तो भैया किसी कॉइल में से मैग्नेटिक फ्लक्स को परिवर्तित करने पर किसी कॉइल में ईएमएफ या करंट के इंड्यूस होने का जो फिनोमिना है, इसे कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। किसी कॉइल में से मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने के कारण उस कॉइल में करंट या ईएमएफ के इंड्यूस होने का जो फिनोमिना है, उसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। करंट कब आएगा? जब कॉइल कंप्लीट होगी, लूप पूरा होगा। और ईएमएफ कब आएगा? जब उसमें कट लगा होगा, कॉइल पूरी नहीं होगी, तो उसके टर्मिनल्स पे आपको क्या मिलेगा? ईएमएफ मिलेगा। अब यहां पर एक टर्मिनोलॉजी हमें मिल रही है जिसका नाम है मैग्नेटिक फ्लक्स। क्या नाम है? मैग्नेटिक फ्लक्स। तो सवाल उठता है कि भैया ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स की आप बात कर रहे हो, what is this magnetic flux? तो हम कहेंगे total number of magnetic field lines, total number of magnetic field lines passing normally, passing normally through a surface, किसी सतह से, किसी सरफेस से, उस सरफेस के परपेंडिकुलर पास होने वाली टोटल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को हम कहते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। क्या कहते हैं? मैग्नेटिक फ्लक्स, जिसकी डेफिनेशन यहां पर लिखी हुई है। The total number of magnetic field lines, magnetic field lines passing normally through a given surface area is called as magnetic flux. अच्छा भैया, तो ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, अब पहले हम इस पे डिस्कस करेंगे, फिर इस मैग्नेटिक फ्लक्स को परिवर्तित करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स को डिस्कस करेंगे और फिर इसको और डिटेल में समझेंगे। अब देखो यहां पर एक बात ध्यान रखिए, ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है और जो एरिया है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो फ्लक्स को हम कैसे डिफाइन करते हैं? तो भैया मैग्नेटिक फ्लक्स को डिफाइन किया जाता है dot product of magnetic field and area, and area vector.
अब इसको समझाने के लिए मैंने डायग्राम को रेडीमेड लिया है ताकि मैं कुछ चीजें आपको यहाँ पर समझा सकूँ। ये एक डायग्राम दिया गया है, देखो क्या है। यदि मान लो ये कोई एक एरिया ए की एक कॉइल है, तो जिसका ये एरिया वेक्टर और ये मैग्नेटिक फील्ड इसमें से पास हो रहा है, तो ये कॉइल कैसे रखी है, ऐसे रखी है, और इसमें से ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे यहाँ से पास हो रही हैं। तो इनका चूँकि area is also a vector quantity और magnetic field is also a vector quantity, तो इनका जो डॉट प्रोडक्ट होगा ये आपको क्या देगा, मैग्नेटिक फ्लक्स देगा। क्या देगा, मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर प्रोवाइड करेगा। तो अब आप सोचिए, यदि मैं इसको थोड़ा सा और एलाबोरेट करूँ तो फाई बी को मैं लिख सकता हूँ बी ए कॉस थीटा। क्या लिख सकता हूँ, बी ए कॉस थीटा लिख सकता हूँ, यस और नो। अब फाई बी को लिखने के मेरे पास में दो तरीके हैं, या तो बी हो और इनटू ए कॉस थीटा हो, या फिर मैं लिख सकता हूँ फाई बी को ए लिख दूँ और बी कॉस थीटा लिख दूँ। दोनों का मतलब समझो, इसका मतलब है कि भैया फाई बी बराबर बी डॉट एरिया परपेंडिकुलर, और इसका मतलब मैं लिख रहा हूँ कि एरिया और magnetic field which is perpendicular to area. Getting my point? ये चीज यहाँ पर लिखी है, इसको मैंने यहाँ समझाने की कोशिश की है। अब इस पर्टिकुलर केस में यदि आप देखोगे, देखो एरिया परपेंडिकुलर से यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। एरिया परपेंडिकुलर जब लिख रहे हैं तो भैया एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर नहीं लिखा है मैंने, एरिया परपेंडिकुलर लिखा है, समझना, क्योंकि एरिया की डायरेक्शन अब देखो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में आ रही है, मतलब वो एरिया हमें कंसीडर करना है जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में है। जैसे इस वाले डायग्राम को आप समझाता हूँ मैं यहाँ पर, जैसे मान लो यहाँ पर ये जो है ये आपका कॉइल है, ठीक है, तो इसका जो एरिया वेक्टर है ये इसके परपेंडिकुलर होगा। भाई कॉइल का एरिया क्या होता है, ये कोई शीट है तो इसका एरिया ऐसे परपेंडिकुलर टू दिस सरफेस, इसके क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। अब मान लेता हूँ मैं यहाँ पर हमारा ये जा रहा है मैग्नेटिक फील्ड, तो भैया देखो मेरे पास में एक तरीका तो ये है कि मैं ए, ए, मान लो यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो है हमारे पास में थीटा। थीटा क्या है, एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फ़ील्ड के बीच का वेक्टर। मैग्नेटिक फ़ील्ड वेक्टर और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल है थीटा। तो मैं या तो एरिया का वो कंपोनेंट ले लूँ जो मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में है तो ये आएगा ए कॉस थीटा, क्योंकि इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा तो एक कंपोनेंट इधर चलेगा जो होगा ए साइन थीटा। तो मुझे ए साइन थीटा से कोई मतलब नहीं है, ए कॉस थीटा है। या दूसरा तरीका समझो कि मैं मैग्नेटिक फ़ील्ड के दो कंपोनेंट कर दूँ, जो एक एरिया वेक्टर में की डायरेक्शन में हो और एक उसके परपेंडिकुलर ऐसे बनेगा। तो भैया ये वाला कंपोनेंट आएगा आपका बी साइन थीटा और ये वाला आने वाला है बी कॉस थीटा, ठीक है। Is it clear? आपको चाहिए तो भैया देखो मैं एरिया को ऐसे वेक्टर पूरा लिख देता हूँ कि भैया ये एरिया वेक्टर है, कलर चेंज से कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, और ये मैग्नेटिक फ़ील्ड वेक्टर है। तो देखो या तो मैं एरिया के कंपोनेंट ले लूँ और एक कंपोनेंट जो मैग्नेटिक फ़ील्ड वेक्टर की डायरेक्शन में उसका और मैग्नेटिक फ़ील्ड का प्रोडक्ट कर दूँ तो आपको फ्लक्स मिल जाएगा, या मैग्नेटिक फ़ील्ड के कंपोनेंट करूँ और उसका एक कंपोनेंट ऐसा रखूँ जो एरिया की डायरेक्शन में हो तो हमें फ्लक्स मिलेगा, जिसे मैंने यहाँ पर बताया। ध्यान रखना, area vector is not perpendicular to magnetic field. Area A perpendicular का मतलब है कि एरिया का परपेंडिकुलर कंपोनेंट जो मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में है। यस और नो, लिखने का ये यहाँ पर तरीका होता है। अच्छा भैया, इंपॉर्टेंट है इस फ्लक्स की यूनिट को समझना। तो भैया फाई बराबर है आपके पास में बी ए कॉस थीटा। अच्छा तो अब समझते हैं कि देखो मैग्नेटिक फ़ील्ड की यूनिट होती है टेस्ला और ये आएगी मीटर स्क्वायर, कॉस थीटा की तो ज़रूरत ही नहीं है, तो एक यूनिट तो ये हो गई। अच्छा दूसरी यूनिट यदि मैं बात करूँ फ्लक्स के लिए तो भैया weber per metre square into metre square, तो भैया ये आ जाएगी कितनी, इक्वल टू वेबर, ये दूसरी यूनिट हो गई। यस और नो। अच्छा मैं यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा और करना चाहता हूँ, वो है regarding the dimensions of flux. Dimensions of flux. तो फ्लक्स के डायमेंशंस मैं कैसे लिख सकता हूँ, सोचना। तो भैया देखो फाई बराबर है आपका बी ए कॉस थीटा, मैंने बोला ठीक है। अब मैग्नेटिक फ़ील्ड के लिए मैं क्या करूँ, देखो अब कुछ ऐसी चीज़ें समझो, ऐसी चीज़ को पकड़ो जो आसान हो, कोई ऐसा फॉर्मूला जहाँ से मैं मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायमेंशंस लिख सकूँ, या तो मुझे याद हो या फिर मैं लिख सकूँ। तो आपको पता होगा कि मैग्नेटिक फोर्स को लिखा जाता है Q V B sine theta, तो यहाँ से मैं बी लिख सकता हूँ F M upon Q V, yes और नो।
तो एफ एम मतलब आएगा न्यूटन में, चार्ज आएगा कूलाम में, जिसे मैं एम्पियर मीटर लिख दूं, और वेलोसिटी आएगी मीटर पर सेकंड में। सही है। तो थोड़ी देर के लिए मैं इसको साइड में रखता हूं। तो भैया मैं यहां पर फ्लक्स के लिए लिख सकता हूं, फ्लक्स बी की जगह आ जाएगा, ये साइन थीटा रह गया यहां का, F M magnetic force, Q V sine theta. अब साइन थीटा चूंकि डायमेंशन लेस है तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, और ये आएगा एरिया वेक्टर। ठीक है, चलो फटाफट करते हैं फाई के लिए। तो ये आएगा न्यूटन, तो इसके डायमेंशंस आएंगे M one L one T minus two upon charge के आएंगे ए वन, ए क्या है एम्पियर, टी वन, we क्या है वेलोसिटी, तो ये आएगा L one T minus one, और एरिया क्या आएगा एल टू। इन सबको सॉल्व कर लीजिए, you will get the dimensions. बोलो कितने आएंगे डायमेंशंस। ये होमवर्क है अभी आपका, इसको आपको खुद से निकालना है। डायमेंशंस ऑफ फ्लक्स मैंने हिंट दे दी भैया आपको। ये साइन थीटा कॉस थीटा के तो डायमेंशन लेस क्वांटिटी है ना, ये इसके भी लिखोगे, क्या बोलते हो कि लिखना ही चाहते हो? सर लिखवाई दो। साइन थीटा और कॉस थीटा के डायमेंशंस मैं कहां से लिखवा दूंगा? होते हैं क्या? नहीं ना होते हैं, तो फिर मैं कैसे लिखूंगा? नहीं लिख सकता। तो क्या ये फ्लक्स के बारे में इतना समझ में आया? अब देखो अगली हेडिंग क्या आ रही है यहां पर, dependency of flux on angle. तो यदि मैं इसको समझने की कोशिश करूं, देखो फ्लक्स का फॉर्मूला आपको पता है बी ए कॉस थीटा। मैंने लिखा, क्या लिखा भैया? फाई बराबर बी ए कॉस थीटा। ठीक है, मैंने लिख दिया। अब यहां पर देखो, यदि मेरे पास में थीटा बराबर है जीरो डिग्री तो क्या होगा? कॉस थीटा बराबर कॉस जीरो बराबर आएगा वन, कॉस थीटा बराबर कॉस जीरो आएगा वन, जो कि इसकी क्या है, मैक्सिमम वैल्यू है, जो कि क्या है, मैक्सिमम वैल्यू है। तो मतलब फ्लक्स भी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। यस और नो। लेकिन यदि मेरे पास में थीटा है 90 डिग्री, तो भैया कॉस थीटा बराबर कॉस 90 बराबर जीरो, that is आपका फ्लक्स क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो जब एरिया वेक्टर मैग्नेटिक फ़ील्ड के क्या होगा? परपेंडिकुलर होगा तो आपका फ्लक्स क्या हो जाएगा? ज़ीरो। ये डॉट प्रोडक्ट के एप्लीकेशन में भी आपने पढ़ा हुआ है। एक और दो पॉइंट आते हैं, वो ये है कि भैया यदि आपका थीटा जो है ज़ीरो और 90 के बीच में है तो यहाँ पर आपको कॉस थीटा की वैल्यू मिलती है पॉजिटिव, तो भैया फ्लक्स को पॉजिटिव कंसीडर किया जाता है। और यदि आपके पास में थीटा की वैल्यू 90 से लेकर के 180 के बीच में होती है तो कॉस थीटा आता है नेगेटिव, तो आपके फ्लक्स को भी हम क्या कंसीडर करते हैं? नेगेटिव ही कंसीडर करते हैं। फ्लक्स को भी क्या कंसीडर कर रहे हैं? नेगेटिव। तो ये चार पॉइंट है जिस पर हो सकता है कि एग्जामिनर का ध्यान जाए और वो इस पर क्वेश्चन बना दे, क्योंकि एट the end NCERT में इससे रिलेटेड चीज़ें डिस्कस करी गई। यस और नो? ठीक है। अब मैं अगले पॉइंट पर यदि चलता हूँ तो इस फ्लक्स से रिलेटेड सवाल है। मैं यहाँ पर डायग्रामेटिकली सवाल दिखा रहा हूँ। सवाल देखिए क्या है। ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है, ये आपकी जेड एक्सिस है, ये बी एच है और ये बीवी है। ठीक है। Find the flux passing through the sheet for the following. अब ये क्या सवाल दे दिया सर, समझ में ही नहीं आ रहा है। तो पहले सोचो क्या पूछा है सवाल में। सवाल में पूछा है find the flux, flux find करना है। क्या फाइंड करना है? फ्लक्स थ्रू द शीट. ये शीट है। तो भैया फ्लक्स होता है B vector dot A vector, yes और नो? क्या ये बात सही है? यस और नो? ओके। तो अब जरा यहाँ पर ध्यान से देखिए यार मैग्नेटिक फ़ील्ड को मैं देख सकता हूँ। देखो एक तो बी एच है जो इस डायरेक्शन में है और एक बीवी है जो इस डायरेक्शन में है। मतलब मैं लिख सकता हूँ कि जो हमारे पास में मैग्नेटिक फ़ील्ड वेक्टर है वो है B H I cap plus का BV minus J cap. Minus J cap क्यों? आपको पता होगा स्टैंडर्ड में X direction plus I cap होती है और plus Y direction plus J cap होती है। तो यहाँ पर बीवी डाउनवर्ड दिख रहा है, देखो ऐसे है ना, वाई से ऐसे आ रहा है तो इसे माइनस लेंगे। तो भैया आपके पास में बी वेक्टर तो दिख गया, कि B H I cap minus का बीवी जे कैप है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ठीक है, अब और कौन चाहिए? एरिया वेक्टर। अब बस आपको एरिया वेक्टर को और अच्छे से आइडेंटिफाई करना है कि भैया एरिया वेक्टर तो मैं मान लेता हूं मैग्नीट्यूड है ए, क्योंकि उसने लिखा है ये एरिया वेक्टर का ए। अब ये वेक्टर किधर जा रहा होगा ये बस आइडेंटिफाई करना है। तो जरा ध्यान से देखिए, ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, डायग्राम ऐसे बनाया है, मतलब ये जो है ना ये एक्स वाई प्लेन में रखी हुई है, और ये देखो ये ऐसे जो टेढ़ा दिख रहा है मतलब जेड के अलोंग दिखा रहा है, मतलब ये ऐसा है, मतलब एरिया जो वेक्टर है ए और के कैप है बस। तो अब आपका फ्लक्स आपको लिखना है। सो देयरफॉर फाई बराबर आएगा B H I cap minus B V J cap dot A K cap, dot product को सॉल्व करिए, you will get what? Zero. Zero vector की जीरो, सिर्फ जीरो, क्योंकि फ्लक्स क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी है। यस, फ्लक्स वेक्टर में आएगा क्या? अब इस सवाल को एग्जामिनर ऐसे नहीं पूछेगा जैसे मैंने पूछ लिया, मैंने तो सिंपल कर दिया। देखो उसने बोला a sheet of area A is placed in XY plane, find the flux passing through this sheet if the magnetic field is shown below. यही सवाल है जो बड़ा आसान था मेरे लिए। अब इस सवाल को मैंने ऐसे दे दिया तो क्या समझ में आया आपको कि भैया देखो यहां से वो मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर डायरेक्टली दे रहा है क्या, B H I cap minus का बीवी जे कैप, और उसने एक और चीज बोली है कि एक शीट है जिसका एरिया ए है, उसे आपने एक्स वाई प्लेन में रखा है, तो एरिया वेक्टर की पॉसिबिलिटी क्या है कि भैया देखो एरिया वेक्टर की पॉसिबिलिटी है या तो ये होगा ए के कैप या होगा एरिया वेक्टर कितना माइनस ए के कैप, कोई भी हो सकती है। लेकिन जब ऐसी एम्बिग्यूटी हो तो हम इसे चुनते हैं, प्रायोरिटी इसे दी जाती है ना कि इसे, ठीक है, इसे नहीं लेना है। अब आप देख लो ये सब कुछ सेम हो गया, तो फ्लक्स का आंसर कितना आएगा बेटा? जीरो। क्लियर है सवाल? अच्छा भैया अगला सवाल देखो, अब बिल्कुल सिमिलर पैटर्न में सवाल चल रहा है, बिल्कुल सिमिलर पैटर्न में सवाल चल रहा है। मैग्नेटिक फील्ड में मैं कोई चेंज यहां पर बतलाने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, कर रहा हूं क्या? बी एच और बीवी वैसे ही है।
चूँकि हमने पहली ही हेडिंग पढ़ी है फ्लक्स की, तो भैया कुछ कुछ वैसा ही रहेगा। फ्लक्स बराबर B vector dot A vector, और बी वेक्टर आपके पास में आएगा B H I cap minus B V J cap. Area vector और लिख दो बस इसके लिए कि भैया एरिया वेक्टर क्या लिखा जाएगा, तो ये आएगा ए। अब देखो ये ऐसे दिख रहा है एरिया वेक्टर, तो कौन सी डायरेक्शन है, एक्स, मतलब ये आएगा आई कैप। तो बताओ मुझे फ्लक्स कितना आएगा फिर, ये आएगा B H I cap minus B V J cap dot A I cap. अच्छा भैया डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट आना चाहिए, मैं बार बार बतला रहा हूँ, मैग्नेटिज्म में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस चीज का, ठीक है। तो ये आपको आता ही होगा। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो फाई बराबर कितना आएगा, आई कैप आई कैप वाले का करना है तो ये आएगा बी एच टाइम्स ए, और ये इस सवाल का आंसर हो गया। अब इस ऐसे अनंत सवाल बनाए जा सकते हैं और खेला जा सकता है क्या? यस भैया जी, खेला जा सकता है, बिल्कुल खेला जा सकता है। अब देखो उसी सवाल को यहाँ पर दिया गया है, वाई जेड प्लेन में रख के दी गई है, तो एरिया वेक्टर क्या आएगा, A I cap, magnetic field कितना आएगा, B H I cap minus B V J cap. So flux बराबर आएगा B vector dot A vector, solve करेंगे तो भैया देखो ये आएगा B H I cap minus B V J cap dot A I cap. तो फ्लक्स हो जाएगा आपके पास में फिर से वही B H times A. Same सवाल, पूछने का तरीका मैंने बदलवाया बस। तो देखो ये बस आपको ही ध्यान रखना है कि भैया ये सारी चीजें यहाँ पर पॉसिबल। नाउ यहाँ से हम अपने उसमें एंटर कर रहे हैं एक बहुत ही प्यारे से टॉपिक में जिसका नाम है लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो ये देखो लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर दो तरह के दो चीजों की बात होती है, एक होती है फैराडेज लॉ और एक होती है लेंज लॉ। फैराडेज और लेंज लॉज में क्या है कि भैया फैराडेज के लॉ के नियमों को ही कॉपी करके लेंज सर ने अपने नियम दिए। अब देखो क्या होता है कि एनसीईआरटी में थोड़ा सा देखोगे तो हो सकता है कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिले, लेकिन मैं उस परिवर्तन पे ज्यादा नहीं जा रहा हूँ। फैराडे सर ने अपने दो लॉ दिए हैं, फरडे सर नहीं है, ध्यान रखना। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पहले फैराडेज।
Law of EMI EMI की फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या कहती है भैया ये? पहला लॉ है जो कहता है whenever whenever there is a change, whenever there is a change in flux, in flux associated with, associated with a coil, then an EMF is induced in the coil, induced in the coil. Faraday sir ने अपना पहला नियम बड़ा ही आसान दिया। उन्होंने बोला जब कभी भी किसी कॉइल से संबद्ध फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो उस कॉइल में एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। फिर उनसे पूछा गया कि भैया कितना होगा, क्या होगा, तो उन्होंने इसको बड़े ही आसानी से बोल दिया कि जो ईएमएफ इंड्यूस होगा उसका जो मैग्नीट्यूड होगा, the magnitude of induced EMF, the magnitude of induced EMF is directly, is directly proportional, directly proportional to rate of change of flux, rate of change of flux. अच्छा, ये कौन से फ्लक्स की बात कर रही हैं? ये बात कर रहे हैं मैग्नेटिक फ्लक्स की, change of flux through it, through it. It मतलब इसमें से जो पास हो रहा है उसी फ्लक्स की बात कर रहे हैं। नहीं तो पता लगा आप पड़ोस में परिवर्तन करके आओ और अपने घर में देखो, पड़ोसी के घर का बिजली का बट-, बटन दबा के आओ और अपने घर में सोचो कि लाइट जल जाए, या अपने घर में बिजली का बटन दबाओ और सोचो कि पड़ोसी के यहाँ उजाला हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता अनलेस एंड अनटिल आपने यहाँ से वहाँ तक कनेक्शन नहीं दे रखा हो। जब तक कि दोनों में कनेक्शन ना हो ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। अब इस चीज को उन्होंने क्या बोला कि भैया जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है वो क्या है, उसका मैग्नीट्यूड जो है वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आ रहा है। अब प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटेगा तो एक कांस्टेंट आएगा, क्या आएगा, एक कांस्टेंट आएगा भैया। तो हमने उसे मान लिया के है, लेकिन उन्होंने बताया कि भैया इस के की वैल्यू आ रही है वन, टेंशन ही ना लो।
भाई कांस्टेंट की वैल्यू पूछी जाती है, कांस्टेंट क्या आ रहा है? वन। तो proportionality constant in Faraday's law is one. कुछ नहीं है, कोई नहीं, सिंपल, एकदम आसानी से, यस और नो। अब यहां पर क्या था ना, देखो ये चीजें बड़ी आसान थी, लेकिन लेंज सर आए और उन्होंने इसमें एक डायरेक्शन का तड़का दे दिया। जैसे दाल फ्राई होती है, उसके बाद उसमें तड़का लग जाता तो दाल तड़का बन जाता है, दस रुपए बढ़ जाते हैं, है कि नहीं? नहीं सर हमारे यहाँ तो दाल फ्राई मिलती है, तड़का मिलता ही नहीं है, या हमारे यहाँ सब कुछ सेम होता है, अलग बात हो सकती है, बट हमने जनरली देखा है कि जब आप होटल में खाना खाने जाओ तो दाल फ्राई और दाल तड़का में क्या होता है, दाल फ्राई तो बन नहीं, उसके ऊपर से तड़का में क्या करते हैं, ऊपर से ऊपर से और वो थोड़ा सा तेल गरम करके उसमें थोड़ा वो लाल मिर्ची और जीरा वगैरह का क्या कर देते हैं, जीरा नमक थोड़ा ये डाल के उसमें गरम करके और उसको ऊपर से डाल देते हैं, एकदम मस्त तड़का बनता है कि नहीं, कुछ कुछ वैसा ही। वो काम किसने किया? लेंज सर। लेंज सर ने डायरेक्शन के बारे में चर्चा करी। ये जो नियम था ना, ये जो है ये है हमारे पास में, मतलब ये यहां पर जो कहानी चल रही है ये मैग्नीट्यूड की कहानी चल रही है। लेंज सर आए, मैंने कहीं लिखा तो नहीं है, हेडिंग वेडिंग में देख लेता हूं भाई, नहीं लिखा। अच्छा इसके बाद सवाल आएंगे, देख लेना, है ना, मतलब मुझे पूरे को इसको यहीं पे लिखाना है। यहां पर हम बात करते हैं लेंज लॉ, लेंज लॉ। देखो ये जो भी थियरी हम पढ़ रहे हैं, हम लोगों ने सिर्फ फ्लक्स का एग्जाम, फ्लक्स पे न्यूमेरिकल किए, ये जो लेंज लॉ से जो रिलेटेड न्यूमेरिकल है इसको भी हम लोगों को डिस्कस करना है। लेकिन अभी पहले हम जो पढ़ रहे हैं पहले उसको तो पढ़ लें ध्यान से, है कि नहीं। तो भैया लेंज लॉ ने क्या, लेंज सर ने क्या बतलाया, उन्होंने बतलाया कि जो डायरेक्शन होगी, किस चीज की डायरेक्शन होगी, the direction of induced EMF, direction of induced EMF. EMF की फुल फॉर्म क्या होती है? इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या करंट। अब देखो ये करंट और ईएमएफ का अंतर आपको समझ में आता है ना। करंट का जब कॉइल पूरी हो और उसमें कट मार दोगे तो ईएमएफ होगा। तो जो इंड्यूस ईएमएफ आ रहा है या करंट आ रहा है उसकी डायरेक्शन क्या होगी? The direction induce EMF current will be in such a way, will be in such a way that it opposes, it opposes किस चीज का विरोध? ये विरोध पे ध्यान देना अभी, ये टर्मिनोलॉजी अब इस पूरे लेक्चर में बहुत बार आने वाली है।
इंड्यूस ईएमएफ या करंट की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से होगी कि ये अपोज करता है किस चीज का, it opposes the cause, ये उस कारण का विरोध कर रहा है विच हैज प्रोड्यूस्ड it, जिसने इसे उत्पन्न किया है उसी का ये क्या कर रहा है, विरोध कर रहा है। कौन? इंड्यूस ईएमएफ या करंट। जो भी ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है या जो करंट इंड्यूस हो रहा है किसी कॉइल में, उसकी डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से होगी कि वो उस कारण का विरोध करेगा जिसने इसे प्रोड्यूस किया है। सर कुछ एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पे हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी समझो क्या है कि E बराबर mod of d phi by D T जो लिखा था, ये यहाँ तक फैराडे सर का नियम था। तो जैसे ही मैं इसमें माइनस लगा दूँगा तो ये आएगा लेंज लॉ। लेंज सर का नियम ये है कि इन्होंने इसमें माइनस लगवा दिया बस। अब डायरेक्शन वायरेक्शन का जो खेल है वो समझिए। जैसे मान लो ये कॉइल है, तो इस कॉइल में भैया आप करंट की डायरेक्शन दो तरह से सोच सकते हो। एक तो ऐसे फ्लो हो रही हो या फिर एक ऐसे फ्लो हो रही हो, हो सकती है कि नहीं हो सकती, दो डायरेक्शन पॉसिबल है एक ही कॉइल में। तो ये क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ये किस बात पर निर्भर करेगा कि भैया किसने इसे उत्पन्न किया है। क्यों? क्योंकि जब करंट आएगा तो उसके कारण भी एक मैग्नेटिक फील्ड होगा, और वो मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसा आएगा कि वो उसी का विरोध कर रहा होगा जिसने इसको लाया है। इसी चीज को हम लोगों को यहाँ पर समझना है। लेकिन इसको समझने के लिए अब जरा हम बात करते हैं। देखो E बराबर minus d phi by D T, ये आपका लेंज सर का नियम है, लेकिन हम पूरी जो डिस्कशन यहाँ पर करने वाले हैं वो अभी हम करने वाले हैं मैग्नीट्यूड के बेसिस पर। पहले हम कुछ थियरी अपना बेस बना लें, जब तक थियरी का बेस नहीं बनेगा तब तक हम न्यूमेरिकल्स को डिस्कस नहीं कर पाएँगे। कि कर पाएँगे? नहीं कर पाएँगे ना। चलो तो भैया अब हम शुरुआत करते हैं उन्हीं चीजों से जो हमें पता है। We know that, we know that कि भैया E बराबर है mod of d phi by D T, yes और नो? अच्छा हमें पता है। अच्छा we also know, अब देखो मैं बहुत सारी चीजों को यहाँ पर थोड़ा सा शॉर्ट कर रहा हूँ कि भैया फाई बराबर होता है बी ए कॉस थीटा, तो क्या मैं लिख सकता हूँ E बराबर D by D T of B A cos theta, yes और नो? अच्छा मैं बार बार मैग्नीट्यूड नहीं लिखूँगा, लेकिन अब आपको पता होना जरूरी है कि भैया देखो ये मैग्नीट्यूड ही है। तो अब देखो मतलब इंड्यूस ईएमएफ लाने के कितने तरीके हैं।
आपको फ्लक्स में परिवर्तन करना है, बात सही है, लेकिन फ्लक्स को हम डिफाइन करते हैं बी ए कॉस थीटा से। तो भैया या तो मैं सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करूँ, या फिर मैं सिर्फ एरिया को चेंज करूँ, या फिर मैं एंगल को चेंज करूँ। मतलब कहानी ये कहती है कि if only magnetic field changes, यदि सिर्फ और सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड यदि परिवर्तित हो रहा है तो आप लिखोगे E बराबर एरिया और कॉस थीटा कांस्टेंट हो जाएँगे, तो ये आएगा A cos theta into dB by D T. ऐसा भी तो पॉसिबल है कि भैया सिर्फ और सिर्फ एरिया चेंज हो रहा हो, इफ ओनली एरिया चेंजेस, तो उस केस में E बराबर आएगा B cos theta into D A by D T. और यदि ऐसा हो रहा हो कि if only theta, that is the angle between magnetic field vector and area vector changes, तो E बराबर आएगा बी ए और d by D T of cos theta. Yes और नो। अब इन पर हमें अलग-अलग तरह के सवालों के बारे में समझना है। क्या हुआ, तब एकदम से बुम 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 हो जाता है कई बार जब लाइट आती है जाती है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये हमारे पास में एक संभावना नजर आ गई कि भैया देखो, यदि आपको ईएमएफ इंड्यूस कराना है या करंट इंड्यूस कराना है, तो करंट की बात तो बाद में करेंगे, ईएमएफ इंड्यूस कराना है तो आपको भैया फ्लक्स को चेंज कराना पड़ेगा। फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी ए कॉस थीटा, जो अभी मैंने पढ़ा है। अब यदि मैं सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कर दूँ तब भी ईएमएफ का इंड्यूस होना पॉसिबल है। मैं सिर्फ एरिया को चेंज कर दूँ, एरिया कैसे चेंज हो सकता है कि भैया छोटा कर दो बड़ा कर दो, जैसे कोई रिंग है उसको श्रिंक कर दो या उसे एक्सपांड कर दो, क्या एरिया चेंज होगा? यस होगा। कोई सर्कुलर लूप है उसे रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर दो। अच्छा, इन सब पे हमको न्यूमेरिकल डिस्कस करने हैं, लेकिन थोड़ा सा हमें क्या करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा, थोड़ा सा हमें टाइम देने की आवश्यकता यहाँ पर है। यस और नो। तो यहाँ तक यदि कहानी क्लियर है तो भैया आप एक बात समझ लेते हैं, हम अब कुछ फॉर्मूले बना रहे हैं। E बराबर d phi by D T, तो इसका मतलब समझिए ये E है यहाँ पर इंस्टेंटेनियस वैल्यू, इंस्टेंटेनियस value of induced EMF, of induced EMF. एक पॉइंट समझ में आया। लेकिन मान के चलो यदि मुझे चाहिए average value of EMF induce, तो मैं क्या लिखूँगा? Average value, average EMF induced, यदि ये मुझे यहाँ पर निकालना है तो मैं लिखूँगा बेटा यहाँ पर ई एवरेज बराबर क्या लिखूँगा? Delta phi upon delta T, जिसे मैं लिख सकता हूँ phi final minus phi initial upon T two minus T one. तो ये सारे वो चीजें बन रही हैं जिस पर क्या बनने वाले हैं, सवाल बनने वाले। एवरेज ईएमएफ इंड्यूस, देखो ई बराबर D phi by D T, तो ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू बता रहा है। याद करो एक्सपेरिमेंट को, मैग्नेट चल के आ रही थी या वो कॉइल चल के आ रही थी तो उस समय डिफ्लेक्शन था, लेकिन रुकी तो बंद हुआ कि नहीं हुआ, डिफ्लेक्शन खत्म हुआ। तो इसलिए एवरेज और इंस्टेंटेनियस का फर्क आपको समझ में आना चाहिए। मैंने माना जिस कॉइल की मैं चर्चा कर रहा हूँ यदि उसका रेजिस्टेंस आर है तो इंड्यूस करंट क्या होगा। मैंने बोला इफ, मैंने बोला if the resistance of the coil, resistance of the coil is R and coil is closed, coil क्या है, क्लोज है, then induced current क्या लिखा जाएगा बताओ? तो आप लिखोगे आई इंड्यूस्ड बराबर ई इंड्यूस्ड अपॉन आर। क्या ये बात सही है? यस और नो? तो आपने बोला हाँ सर जी बात तो सही है। अब सही है तो देखो आई बराबर आएगा one by R d phi by D T. So यहाँ पर ये जो आई आ रहा है वो क्या है, instantaneous value, instantaneous value of induced current. लेकिन मुझे यदि एवरेज चाहिए तो मैं क्या करूँगा बताओ? एवरेज इंड्यूस्ड करंट, तो इसे कैसे मैं डिनोट करूँगा? तो मैं लिखूँगा I average कितना आएगा, E average by R, that is.
I average one by R delta phi upon delta T. लो एक और फॉर्मूला बन गया। तो अब इनका मतलब समझ में आना चाहिए भैया। देखो सिर्फ एवरेज और इंस्टेंटेनियस का फर्क यदि समझ में नहीं आएगा तो आपको परेशानी होगी, मतलब होगी। अच्छा, इसको मैं चाहूँ तो मैं और भी आगे लिख सकता हूँ वन बाई are, और क्या लिख सकता हूँ, ऊपर लिख दूँ phi two minus phi one upon T two minus T one. ये आपकी मर्जी है, नहीं तो यहाँ से इतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो आपको होगी, मैं ऐसा एक्सपेक्ट यहाँ पर करके चल रहा हूँ। एक और चीज यहाँ पर बनती है, वो क्या है कि देखो भैया इसके कारण चार्ज की भी चर्चा हो जाती है। क्या चार्ज की भी चर्चा यहाँ पर हो जाती है? सर ऐसे कैसे हो जाती है? देखो we know, हम एक चीज जानते हैं। क्या जानते हैं भैया? हम जानते हैं कि आई बराबर होता है delta Q upon delta T. So it implies delta Q आएगा I dot delta T. अब यहाँ पर देखो, ये जो है ना मैंने जो लिखा है, ये लिखा है I average के बारे में। I average जो आएगा, क्या delta Q upon delta T आएगा? तो क्या मतलब डेल्टा क्यू को मैं I average into delta T लिख सकता हूँ? बिल्कुल। तो सोचो यहाँ से डेल्टा क्यू बराबर I average कितना लिखा था मैंने यहाँ पर, ये लिखा था, तो मैं इसे लिख सकता हूँ one by R delta phi by delta T और इनटू डेल्टा टी। तो डेल्टा टी से delta T cancel, so it implies delta Q बराबर आएगा delta phi upon R, delta phi upon R. तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं charge induced in coil of resistance R कितना बनेगा बेटा जी? डेल्टा क्यू बराबर डेल्टा फाई बाई are. ये भी एक शानदार रिजल्ट है। देखो इतने मैंने फॉर्मूले यहाँ पर बता दिए, तो इन पे हमको क-, मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत लेनी पड़ेगी। एवरेज और इंड्यूस का फर्क हमें समझ में आना चाहिए, तभी ये चीजें आपको समझ में अच्छे से आएँगी। लेकिन इनका फर्क आपको तब समझ में आएगा जब आप न्यूमेरिकल पे पहुँचेंगे, न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे। लेकिन जब तक आप न्यूमेरिकल डिस्कस नहीं करोगे तब तक आपको ये वाला जो डिफरेंस है ये समझ में ही नहीं आएगा कि इंस्टेंटेनियस को कैसे डील करना है, एवरेज को कैसे डील करना है। और इसको समझने के लिए जरूरी है कि हम क्या करें, थोड़ी सी न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करें। क्या करें? न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करें। लेकिन न्यूमेरिकल्स को डिस्कस करने से पहले मैं एक बार चाहता हूं कि आप सारी चीजों को रिकॉल कर लें, बेसिक फॉर्मूले को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की डेफिनेशन को, क्या फिनोमिना था, कैसे था, एक्सपेरिमेंट्स को आप एक बार जरूर देखें बेटा, सब चीजों को ध्यान से देखें जरूर, ठीक है। नाउ कहानी जो यहां पर शुरू हो रही है वो ऐसा है कि हमारे पास में फैराडे सर ने अपना लॉ दिया और उन्होंने इंड्यूस ईएमएफ को बोल दिया कि भैया d phi by D T है, ये हमने मैग्नीट्यूड ले लिया। लेकिन मैं ये बता दूं, ये तो इंस्टेंटेनियस वैल्यू है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू को हमने d phi by D T लिखा और एवरेज वैल्यू को delta phi by delta T लिखा। फिर हमने बोला कि यदि ये कॉइल क्लोज है और इसका रेजिस्टेंस आर है तो आई इंड्यूस जो आ रहा है one by R d phi by D T आ रहा है, और जो एवरेज इंड्यूस करंट आ रहा है वो आपका one by R delta phi by delta T आ रहा है। फिर हमने इसमें चार्ज के बारे में भी डिस्कशन किया जो कि डेल्टा क्यू बराबर डेल्टा फाई अपॉन आर आ रहा है। यही वो बेसिक फॉर्मूले हैं जो अभी तक हमने पढ़े हैं। लेंज लॉ को अभी और डिटेल में डिस्कस करना बाकी है कि किस प्रकार से क्या होगा, लेकिन बेटा पहले कुछ हम न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं। Let's start with the very first question जो ये रहा आपकी स्क्रीन पर। ये देखिए पीवाईक्यू है, काफी थोड़ा पुराना है लेकिन पीवाईक्यू तो पीवाईक्यू होता है। The magnetic flux through a circuit of resistance R changes by an amount of delta phi in a time delta t. हमारे पास में कोई सर्किट है जिसका रेजिस्टेंस कैपिटल आर है और इसमें से चेंज होने वाला फ्लक्स डेल्टा फाई जो कि डेल्टा टी टाइम में चेंज हो जाता है। तो then the total quantity of electric charge Q that passes any point in the circuit during the time delta T. तो डेल्टा टी समय में किसी भी पॉइंट से, सर्किट के किसी भी पॉइंट से पास होने वाला चार्ज कितना आएगा? तो भैया हम जानते हैं डेल्टा क्यू आएगा delta phi upon R. Straight forward ये आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया है। देखो काफी क्लोज, बिल्कुल, यदि जिसको याद है उसको, उसके लिए तो ठीक है, लेकिन जिसको नहीं है उसके लिए ये सवाल अलग ही लेवल की हेडेक हो जाती है बेटा। ध्यान रखना, नीट के एग्जाम में स्पीड और एक्यूरेसी चाहिए, हम एवं ही नहीं कहते, कुछ चीजें हम समझते हैं इसलिए हम आपको कहते हैं। अब सोचो जिसने ये पढ़ा हुआ है उसके लिए इस सेकंड, इस क्वेश्चन की ड्यूरेशन हो गई 10 सेकंड से 15 सेकंड। मतलब जो हम कहते हैं कि भैया एक क्वेश्चन को करने के लिए 1 मिनट चाहिए, क्या यहां से आपने चा-, 40 से 50 सेकंड का समय आपने बचाया? और यही टाइम सेविंग आपको काम में आती है during the exam. That's why we say that NEET exam needs speed as well as accuracy. चलो आगे बढ़ता हूं, अगला सवाल देखिए। देखो यहां पर एक सवाल क्या है, if the flux passing through an area is given by equation phi बराबर two T square plus five T plus six, find EMF induce, पहला एट टी बराबर 1 सेकेंड, दूसरा इन टी बराबर 1 सेकेंड। ये दोनों सवाल मैंने क्यों करवाए हैं, ताकि देखो कौन सा इंस्टेंटेनियस है और कौन सा एवरेज है, वो कंफ्यूजन तुम्हारी जिंदगी में नहीं होना चाहिए। तो देखो एट ये जो वर्ड है ये आपको बतलाता है कि आपको कैलकुलेट करना है इंस्टेंटेनियस, और ये जो वर्ड है इन ये आपको बतलाता है एवरेज। भले उसने कुछ नहीं पूछा, उसने सिर्फ और सिर्फ ईएमएफ लिखा है, उसने मतलब मैंने लिखा है भाई, ताकि मैं आपको वो डिफरेंशिएशन यहीं बता दूं। तो सर इस सवाल को आपने पहले लेना चाहिए था, जो अभी पहले नंबर पे जो सवाल करवाया आपने, इसको बाद में लेना चाहिए था। मैंने इसको पहले इसलिए रखा ताकि आपको ये आइडिया लगता रहे भैया कि एग्जाम में डायरेक्ट फॉर्मूला पूछे जाते हैं, ये पता होना चाहिए ना। कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस कैसे बूस्ट होगा कि हाँ भाई जो हम पढ़ रहे हैं सर ने अननेसेसरी तो ये चार्ज तक नहीं पहुंचा दिया, सर लेवल बढ़ाने के चक्कर में कहीं ऐसा तो नहीं कि सर हमारा लेवल बढ़ाने के चक्कर में बहुत ज्यादा अननेसेसरी पढ़ा रहे हो। तो ये भी फीलिंग कई बार बच्चों को आती है। तो भैया इसलिए मैंने ये सवाल आपको पहले बताया और फिर ये वाला सवाल आपके सामने रखा। अब ये सवाल कोई एग्जाम का सवाल नहीं है, ये सवाल है बेसिकली आपकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कराने के लिए कि भैया आपको कैसे पता लगेगा कि इंस्टेंटेनियस पूछा है या एवरेज पूछा है। कई बच्चों के मन में डाउट आया होगा ना जब फॉर्मूले देखे होंगे आप लोगों ने कि सर हमें कैसे पता लगेगा कि एवरेज पूछ रहा है या इंस्टेंटेनियस पूछ रहा है। तो तुम्हें पता चलेगा इन और एट से। इन मतलब एवरेज और एट मतलब इंस्टेंटेनियस। चलो तो पहला सवाल है हमारा एट वाला। तो एट मतलब इंस्टेंटेनियस, तो ई क्या लिखा जाएगा, d phi by D T. तो ई की इक्वेशन लिखो यहां पर d by D T. Phi कितना है, two T square plus five T plus का सिक्स। अब एक बात समझो, जब यूनिट वगैरह नहीं लिखी हो तो उसको मानना है कि वो ऐसा ही है। इसको यदि मैं डिफरेंशिएट करता हूं तो ई का आंसर आएगा टू टू जा फोर टी प्लस का फाइव। सो ये जो हमें मिल रहा है ये मिल रहा है E as a function of time. अब आपको चाहिए ई एट टी बराबर वन, तो ये आएगा फोर इंटू वन प्लस का five, that is nine volt. <clears throat> ठीक है, अब दूसरा सवाल इसने क्या पूछा है, इन मतलब ई एवरेज जो क्या होता है, delta phi upon delta T, that is phi two minus phi one upon T two minus T one. सही बात है। तो भैया यहां पर देखो, यहां पर उसने लिखा है इन वन सेकेंड, मतलब टी बराबर जीरो से टी बराबर वन हो गया। तो भैया फाई वन कितना आएगा, तो देखो फाई आपके पास में दे रखा है टू टी स्क्वायर प्लस का फाइव टी प्लस का सिक्स। तो यहां पर देखो फाई वन मिलेगा टू इंटू जीरो का square plus five into zero plus का सिक्स मतलब सिक्स, और फाइव फाइव टू मिलेगा आपको टू इंटू वन का square plus five into one plus का सिक्स, छह पांच ग्यारह और दो तेरह। तो आपके पास में ई एवरेज जो आ रहा है वो आएगा thirteen minus six upon one minus zero, तेरह में से छह के छह छह बारह और एक सात, तो सात वोल्ट ये हमारे पास में आंसर आ रहा है, ये हमारे पास में आंसर आ रहा है। तो क्या इन दोनों क्वेश्चंस को करने के बाद में आपका कॉन्फिडेंस कुछ आया कि भैया हमें अब इंस्टेंटेनियस और एवरेज में परेशानी नहीं होगी, कि अभी भी होगी? सर परेशानी तो अभी भी होगी। चलो कोई बात नहीं भाई, अब क्या बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। आजा।
अब देखो सवाल देखो क्या लिखा है उसने। If the flux passing through the coil of area A बराबर 10 centimetre square is given by equation phi बराबर two T square plus five T plus six. ध्यान दिया आपने, इक्वेशन सेम रखी है। If the resistance of the coil is 10 ohm, मैंने रेजिस्टेंस भी दिया है, find the charge induce in the coil in 3 second. सवाल किसका है? चार्ज का। तो चार्ज का फॉर्मूला आपको याद है, डेल्टा फाई अपॉन आर। देखो अब एक बात समझो, फिजिक्स में बहुत फॉर्मूले होते जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आगे याद पीछे सपाट, आगे पाठ पीछे सपाट, ऐसे कहते हैं, मतलब आगे पढ़ते जा रहे हैं और पीछे सब भूलते जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके लिए प्रैक्टिस, रिवीजन, कंसिस्टेंट रिवीजन आपको करना होगा। तो भैया आप देखो डेल्टा फाई अपॉन आर, तो आर तो आपको पता है कि भैया दिया है 10 ओम, कोई डरने की बात नहीं है। डेल्टा फाई का मतलब क्या होगा? Phi final minus phi initial. तो भैया आपको पहले इनिशियल निकालना पड़ेगा, तो आप निकालोगे फाई इनिशियल कितना आएगा, टू इंटू जीरो का square plus five into zero plus six, that is six. और फाई फाइनल कितना आएगा, तो देखो उसने पूछा है 3 सेकंड में, तो 3 रखोगे तो टू इंटू थ्री का square plus five into three plus का सिक्स, कितना आएगा, तिनाम तिया नौ दूना अठारह, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह नौ तीस और तीन तैतीस और छह उनतालीस, थर्टी नाइन। सो भैया फोर डेल्टा क्यू कितना आएगा, thirty nine minus six upon R, तो ये आंसर आएगा 3.3 कूलम। यस और नो? कितना आसान सवाल है। यस सर। सर ऐसा तो नहीं ना कि आप हमें आसान आसान सवाल करवा के लुभा रहे हो और फाइनल एग्जाम में हमें पता लगे कि बहुत ही भयंकर सा कोई सवाल आ गया। आपको ऐसा लगता है क्या? मतलब क्या आप लोगों का मेरे ऊपर विश्वास नहीं है? क्या बोलते हो, है या नहीं? सर थोड़ा थोड़ा तो है, लिटिल लिटिल भरोसा वी हैव ऑन यू। चलो ठीक है, अगला सवाल दिखाता हूं मैं। देखो ये सवाल देखो, अब यहां ध्यान से देखो क्या सवाल है।
A 800 turn coil of effective area this is kept perpendicular to a magnetic field. एक आपके पास में कॉइल है जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स है 800, उसका इफेक्टिव एरिया इतना है, तो उसे हमने रखा है perpendicular to magnetic field, magnetic field के परपेंडिकुलर रखा है। फिर when the plane of the coil is rotated by 90 degree around any of its coplanar axis in 0.1 second, the EMF induced in the coil will be. Coil में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा? ध्यान से देखना बेटा, यहाँ पर इन लिखा है मतलब ये एवरेज की ही बात कर रहा है। तो एवरेज तो आएगा आपके पास में delta phi upon delta T, और डेल्टा टी आएगा पॉइंट वन सेकेंड। मैंने बोला ठीक है। अब डेल्टा फाई का मतलब हो गया आपका फाई फाइनल माइनस का फाई इनिशियल। अब सवाल उठता है कि इनिशियल और फाइनल फाई कैसे निकलेगा, यही बस एक चुनौती है। अब देखो मैं सवाल को करवाता हूँ आपको। तो भैया हम जानते हैं कि फ्लक्स बराबर आएगा बी ए कॉस थीटा। अब समझना जरा, फाई इनिशियल क्या होगा? तो भैया देखो मैग्नेटिक फील्ड दिया है, एरिया दिया है, थीटा दिया है क्या? हाँ दिया है ना। अब समझो कैसे दिया है। लिखा है a 800 ton coil of effective area this is kept perpendicular of magnetic field of this. तो भैया यदि आपने उसे परपेंडिकुलर रखा है मतलब कॉइल ऐसे होगी तभी तो मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर होगा, और उस केस में एंगल जीरो होगा। समझना इस बात को, ये कॉइल है, ये मैग्नेटिक फील्ड है। क्या अब मैग्नेटिक फील्ड कॉइल के परपेंडिकुलर है? हाँ, ध्यान रखना क्या लिखा है, कॉइल के परपेंडिकुलर है, कॉइल के प्लेन के परपेंडिकुलर है, एक ही बात हो गई, एरिया वेक्टर के नहीं। तो थीटा क्या है, जीरो। तो फाई इनिशियल आएगा बी। आपने लिखा sir ji five into ten to the power minus five, area 2019 का सवाल है ये, एरिया आपने लिखा point five, sorry point zero five, और थीटा हो गया जीरो, तो कॉस जीरो आ गया वन, सही बात है। तो भैया फाई इनिशियल हो चुका है, मान लो ये दो जीरो और यहाँ एडजस्ट कर दो तो ये आएगा twenty five into ten to the power minus seven, सही है। देखना कुछ चीजें हैं जो मैं बताने की यहाँ पर कोशिश करने वाला हूँ। ओके, अब आपने क्या किया, फाई फाइनल कितना आएगा, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड तो उतना ही होगा, एरिया भी उतना ही होगा। बस अब आपको थीटा देखना है। आपने क्या बोला, इसको आपने क्या किया, रोटेट किया, किसके about, around any its coplanar axis, किसी एक एक्सिस के अबाउट जो इसके प्लेन में है। तो जैसे मान लो ये एक एक्सिस है इसके प्लेन में, तो आपने इसके अबाउट इसे घुमा दिया, जैसे ये ऐसे है, आपने ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, तो भैया एंगल कितना हो जाएगा, ये इधर एरिया वेक्टर, इधर मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, तो एंगल हो जाएगा 90, तो ये आ गया कॉस 90 जीरो। तो अब जब आप लिखोगे इन एवरेज, तो ई एवरेज आपको मिला zero minus zero minus twenty five into ten to the power minus seven upon time कितना है, जीरो पॉइंट वन सेकेंड। तो भैया आपको ई एवरेज जो मिल रहा है magnitude wise twenty five into ten to the power minus six. दूर दूर तक आंसर मैच नहीं कर रहा है, कर रहा है कहीं नहीं। तो क्या गलती हुई है बताओ, चलो क्या गलती हुई है तो समझाता हूं मैं यहां पर, समझना। जब हमारे पास में if flux बराबर है B A cos theta, we know flux बराबर हो जाएगा B A cos theta, but यदि यहां पर यदि number of turns are given then total flux जो आएगा आपका वो आएगा N B A cos theta. This is the very important point जो यहां पर आपको समझ में आना जरूरी है। तो इसलिए आपका फाई इनिशियल आएगा N B A cos theta, that is phi initial आएगा एन बी कितना है ट्वेंटी, बी कितना था भाई, five ten minus five, five into ten to the power minus five, और एरिया कितना था जीरो पॉइंट जीरो फाइव और कॉस जीरो वन। तो भैया आपके पास में फाई इनिशियल, अब देखना जरा कितना होएगा। देखो जीरोज को एडजस्ट करते हैं हम यहां पर, तो ये दो जीरो से ये पॉइंट वाला खत्म हो जाएगा। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, एट जा पच्चीस अट्टे दो सौ, तो ये आएगा दो सौ into ten to the power minus five, सही है। तो दो जीरो और एडजस्ट कर लो तो ये आएगा two into ten to the power minus three weber. और फाई फाइनल कितना बनेगा, N B ए और cos 90 that is zero. तो भैया आपका जो ई एवरेज आएगा वो आएगा zero minus two into ten to the power minus three upon zero point one, that is two into ten to the power minus two, that is zero point zero two volt. That's the answer जो कि आपको यहां पर दिया है ऑप्शन नंबर फोर में। तो ये समझ में आया, 2019 का सवाल है। तो यहां पर आपने क्या कॉन्सेप्ट अब दिमाग में आना चाहिए कि भैया देखो ये वाला जो फ्लक्स है, ये जो फ्लक्स हमने देखा है ये है हमेशा सिंगल टर्न का। किसका है? सिंगल टर्न का, एक टर्न का फ्लक्स है। यदि सवाल में उसने नंबर ऑफ टर्न्स इंट्रोड्यूस कर दिए हैं तो भैया आपका एनबीए कॉस थीटा पर आपको काम करना होगा। तो यहां से आप समझिए नंबर ऑफ टर्न्स को चेंज करके भी फ्लक्स को परिवर्तित किया जा सकता है। ये बात आपके दिमाग में आनी जरूरी है, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। इसलिए मैंने जानबूझ के पहले इसको गलत किया। आपको क्या लगता है कि मुझे नहीं पता था ये? मुझे सब पता था, लेकिन आप सीखोगे कैसे? देखो सीखता व्यक्ति तभी है जब वो कहीं गलती करता है। यदि ये गलती ना करवाऊं तो आप कभी नहीं सीख पाओगे कि ऐसा करना था। अब क्या ये बात आपके दिमाग में छप जाएगी कि एग्जाम में भी ये ऐसा होगा? अब इस चूंकि सवाल में ऑप्शन नहीं दिए थे ऐसे, ये वाला ऑप्शन दिया नहीं था, इसलिए आप यहां पर पकड़ पाए इस पर्टिकुलर सवाल में। लेकिन क्या कभी जरूरी है भविष्य में भी कि भैया कि वो हमेशा ऐसे ही ऑप्शन देगा? कोई जरूरी नहीं है। तो जब कभी भी ये नंबर ऑफ टर्न वाली बात आए तो थोड़ा सा सावधानी की बहुत आवश्यकता है। नाउ मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले सवाल की तरफ। सी द क्वेश्चन, यहां पर क्या सवाल है उस सवाल को पढ़िए और आंसर निकालने की कोशिश कीजिए। देखो प्यारा सा सवाल है। A long solenoid of diameter 0.1 meter has 2 into 10 to the power 4 turns per meter. एक सोलेनॉइड जिसकी डायामीटर आपको ये दे रखी है, डायामीटर मतलब व्यास, इसमें इतने टर्न्स हैं पर मीटर में। At the centre of the solenoid a coil of 100 turns and radius 0.01 meter is placed with its axis coinciding with the solenoid axis.
सर क्या सवाल है, ये तो कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा। रुको जरा, धीरे धीरे रीड करो, चीजें समझ में आएँगी, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। एक सोलेनॉइड है जिसकी डायमीटर इतनी है, तो देखो आपने बोला ये रही आपकी सोलेनॉइड, ठीक है, मैंने सोलेनॉइड बना ली। क्या मैंने सोलेनॉइड बना ली? ठीक है। इसकी जो ये मैंने मान ली क्या है, एक्सिस, तो इसकी जो डायामीटर है वो है 0.1, तो क्या मैं इसकी रेडियस 0.05 मीटर लिख सकता हूँ? क्योंकि देखो हमें यदि जरूरत पड़ेगी भी कहीं एरिया की तो रेडियस की जरूरत पड़ती है, तो ये डायामीटर तो किसी काम की नहीं, 0.1 का आधा तो 0.05, ठीक है। इसमें number of turns per unit length दे रखा है, मतलब स्मॉल एन की वैल्यू दे रखी है two into ten to the power four. At the centre of the solenoid आपके पास में रखी है एक कॉइल जिसमें 100 टर्न्स है और रेडियस इतनी है, मतलब ये आपके पास में एक कॉइल रखी है इसके सेंटर में, इसकी रेडियस कितनी दे रखी है, ये दे रखी है 0.01 मीटर की, और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं भैया, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स है 100। The current in the solenoid reduces at a constant rate 0 ampere from 4 ampere in this second. Oh, समझिए। एंड इस सोलेनॉइड में से आपने करवाया था करंट फ्लो, ठीक है, जो कि T बराबर 0 पर करंट है आपका 4 एम्पियर और T बराबर 0.05 सेकेंड पर करंट हो चुका है 0 एम्पियर, सही है, ओके। इसका जो रेजिस्टेंस है बेटा जी, इसका रेजिस्टेंस आपको दे रखा है 10 पाई स्क्वायर ओम। फिर बोला था total charge flowing through the coil during this time is, total charge मतलब delta Q, that is delta phi upon R, सही है। आर आपको पता है, डेल्टा फाई निकालना है। तो भैया देखो अब धीरे धीरे सोचो, देखो अभी हम लर्निंग फेज में हैं, ये मत सोचो कि एक मिनट के अंदर में सवाल करना है, अभी आपको कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे ध्यान देना, फिर उन्हीं सवालों को बार-बार रिपीट करोगे तो स्पीड बढ़ेगी। तो डेल्टा फाई का मतलब क्या है, जो ये कर रहे हैं हम धीरे धीरे, इसी को आपको जल्दी जल्दी करना होगा बाद में। फाई फाइनल माइनस फाई इनिशियल, तो भैया फाई इनिशियल क्या आएगा, N B A cos theta, सही बात है।
यही आएगा ना फाई। अच्छा अब देखो एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स। किसके नंबर ऑफ टर्न्स? किसके? जिसमें से चार्ज पूछा है। तो उन्होंने चार्ज पूछा है कॉइल का, बराबर। तो यहाँ जो एन आएगा वो एन क्या आएगा? Number of turns in coil आएगा। क्यों कॉइल का लिया, समझ में आया? ओके, बी किसका आएगा? तो बी आएगा भैया magnetic field at centre of coil. अब सेंटर ऑफ कॉइल पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। अब ए किसका आएगा? तो ए आएगा एरिया ऑफ कॉइल। देखो हर चीज यहाँ पर कॉइल की है, क्योंकि आपसे सवाल में क्या पूछा है? सवाल में पूछा है the total charge flowing through the coil in this time. Okay, लेकिन अब यहाँ पर कुछ चीजों पे ध्यान दो। थीटा ये कितना आएगा? जीरो डिग्री। क्यों आएगा? क्योंकि देखो उन्होंने सवाल में बोला है कि आपने एक्सिस को इनसाइड करके रखी है कॉइल की और सोलेनॉइड की, यस और नो, बात तो सही है। अब जो दूसरा सवाल यहाँ पर आता है, number of turns in the coil, ठीक है। बी क्या है? Magnetic field at the centre of the coil. लेकिन सवाल यह है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्यों आएगा, क्योंकि कॉइल में से तो करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है। क्या सवाल के अंदर में देखिए कहीं लिखा है कि कॉइल में करंट फ्लो हो रहा है? नहीं। तो फिर मैग्नेटिक फील्ड कौन देगा? तो भैया मैग्नेटिक फील्ड दिया जाएगा सोलेनॉइड के द्वारा, क्योंकि करंट की जो भी बातें कर रहा है वो सोलेनॉइड के अंदर में कर रहा है, यस और नो। तो भैया यहाँ पर एक बात समझिए कि मैग्नेटिक फील्ड जो आएगा ये प्रोड्यूस कौन करेगा? तो भैया हम कहेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस किया जाएगा, magnetic field will be produce by what? Solenoid. So आपके पास में मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आएगा mu naught N I. So therefore आप अपना इनिशियल फ्लक्स लिखेंगे एन बी की जगह mu naught N I A और कॉस थीटा, और ए की जगह एरिया ऑफ कॉइल क्या लिखेंगे? पाई और रेडियस ऑफ कॉइल का स्क्वायर और cos zero. So it implies phi initial देखो number of turns in coil कितना, सौ है ना कि दो सौ है? सौ, आपने लिखा सौ। म्यू नॉट की जगह four pi ten to the power minus seven, number of turns per unit length कितना दिया है? Two into ten to the power four.
करंट है चार, पाई, रेडियस ऑफ कॉइल कितनी दे रखी है, एरिया कॉइल का चाहिए तो रेडियस 0.01, तो आपने लिखा 0.01 का स्क्वायर और कॉस जीरो आएगा वन, तो ये है फाई इनिशियल की वैल्यू। सोचो इसे आपको करना है सॉल्व, तो फाई इनिशियल, देखो भैया जीरोस पे ध्यान दो अब तो, देखो ये पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर है, तो भैया ये और ये कटेगा क्या? हाँ भाई बिल्कुल कटेगा। अब देखो चार दूना आठ, आठ चौक बत्तीस, तो क्या मैं इसे थर्टी टू लिख लूं? लिख लेता हूं। पाई इंटू पाई, क्या मैं इसे पाई स्क्वायर लिख लूं? बिल्कुल लिख लेता हूं। तो देखो फोर टू फोर खत्म हो गया, पाई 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 स्क्वायर खत्म हो गया, ये दो जीरो और ये, तो ये आएगा into ten to the power minus five और फ्लक्स की यूनिट सही है। अब हमें क्या लिखना है? फाइनल फ्लक्स। तो भैया फाई फाइनल भी क्या आएगा? एन बी की जगह आएगा mu naught N I, A की जगह आएगा पाई रेडियस ऑफ कॉइल का स्क्वायर और कॉस जीरो। लेकिन यहां पर देखिए आई बराबर जीरो है तो फाई फाइनल क्या आएगा? जीरो। देखो ना, इस समय के बाद करंट जीरो एम्पियर हो जा रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बस तो हो गया काम। तो जनरली आपके सवालों में फाई फाइनल जीरो ही मिलता है। तो भैया देयरफॉर डेल्टा क्यू कितना आएगा? डेल्टा फाई अपॉन आर। तो डेल्टा फाई कितना है? अरे कितना है सर, हमें क्या मालूम। फाई फाइनल है जीरो और ये है इतना, तो zero minus thirty two pi square into ten to the power minus five upon resistance कितना है भैया? Resistance ten pi square, ten pi square, कुछ तो गलती है, टेन पाई स्क्वायर नहीं होना चाहिए, टेन पाई होना चाहिए था। एक्चुअली रेजिस्टेंस को टेन पाई कर लो, ये पाई स्क्वायर नहीं आएगा। नहीं कोई दिक्कत नहीं है, आ जाएगा। चलो जब सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर, एक जीरो से, अरे इसको यहां पर लगा सकता हूं, है ना, सही कर रहा हूं ना।
ये इसको रहने देता हूं। तो इट इंप्लाइज डेल्टा क्यू आएगा आपके पास में 32 into ten to the power minus six coulomb, that is delta Q आएगा आपके पास में 32 माइक्रो कूलम। कितना आएगा बेटा? 32 माइक्रो कूलम। और देखो यहां पर दोनों ऑप्शन दिए, 32 पाई वाला भी और 32 वाला भी। तो ये हमारे पास में आंसर यहां पर आएगा कौन से सवाल का? इस पर्टिकुलर सवाल का 2017। क्या डिफिकल्ट है? 2017 का पेपर का सवाल है, 2017 के पेपर को थोड़ा डिफिकल्ट माना गया है। तो देखो ऐसा कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं था। अब यहां पर देखो ये सोलेनॉइड की रेडियस या डायमीटर किसी काम आई नहीं है हमारे, ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए है, ठीक है। अब इसमें और भी बहुत सारा डेटा देके कंफ्यूज किया जा सकता था। अब कंफ्यूज होना या ना होना ये आपके हाथ में निर्भर करता है बेटा, ठीक है। अच्छा, मैं, अ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को आपको साथ में ही बताते जा रहा हूं और इसी टॉपिक पर आपको मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। चलो अगला एक सवाल और देखो, ये सवाल देखो, देखो ये 2012 का है। A coil of resistance 400 ohm is placed in a magnetic field. If the magnetic flux phi in Weber linked with the coil varies with time t as phi दिया है उसने 50 t square plus का 4. The current in the coil at t बराबर 2. तो at है मतलब I पूछा है, तो भैया I बराबर आएगा 1 by R d phi by D T. तो भैया I बराबर आएगा 1 बाई are और d phi by D T कितना आएगा, इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आएगा 100 टी, सही है। उसने पूछा है एट टी बराबर 2 पर, तो I बराबर 1 बाई are है 400 ओम और ये आएगा 100 इंटू टी कितना है एट 2 सेकेंड, सो I बराबर आएगा सीधा सीधा दो zero one by two ampere, that is zero point five ampere, option number 1। अच्छा, कई लोगों को ऑप्शन नंबर 1 आने के बाद में टेंशन आ जाती है कि 1 तो निकाल लिया, कहीं गलत तो नहीं है। क्या ये बहुत डिफिकल्ट सवाल है? नहीं। देखो एक बात समझो, एक ही चैप्टर से डिफिकल्ट, हर चैप्टर से डिफिकल्ट सवाल नहीं पूछा जाता है। कुछ आसान होंगे, कुछ थोड़े डिफिकल्ट होंगे, सबका मिक्सअप रहेगा। मैं आपको जितने सवाल मैक्सिमम मैं करवा सकता हूं उतने आपको करवाने की पूरी कोशिश करने ही वाला हूं।
लेकिन भैया आपको भी थोड़ी सी मेहनत यहाँ पर करनी होगी। अगला सवाल देखो, ये भी पीवाईक्यू है। A magnetic field of 2 into 10 to the power minus 5 Tesla, sorry, minus 2 Tesla, acts at right angles to a coil of area this with 50 turns. The average EMF induced in the coil is this when it is removed from the field in a T second. The value of T. तो भैया देखो उसने सवाल में क्या पूछा है, उसने कुछ दिया है, एवरेज ईएमएफ इंड्यूस दिया है। तो यार ये ईएमएफ इंड्यूस ये जब वर्ड आएगा ना तो आपको समझ में आना चाहिए कि सवाल है ही आपका ईएमआई चैप्टर का। ये इंड्यूस वर्ड आपको हमेशा हिंट देगा कि भैया मैं आया हूँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इस वाले चैप्टर से। कौन से चैप्टर से? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से। अब उसने एवरेज इंड्यूस ईएमएफ पूछा है तो यार ई एवरेज का वैल्यू वैसे तो होता है delta phi by delta T. अब सवाल में उसने आपसे डेल्टा टी पूछ लिया है तो डेल्टा टी आएगा delta phi upon E average. अब यहाँ पर देखो यार ई एवरेज कैसे निकाला जाए, क्योंकि ई एवरेज तो उसने दिया नहीं है। दिया है क्या? नहीं। उसने सवाल में दिया है कि एक मैग्नेटिक फील्ड है जिसकी वैल्यू दे रखी है two into ten to the power minus two tesla, acts at right angle to a coil of area दे रखा है hundred centimetre square, that is hundred into ten to the power minus four metre square. यहाँ पर यूनिट टेस्ला ही दे रखी है और फिर नंबर ऑफ टर्न्स भी दे रखे हैं पचास, और इसे इस फील्ड में से निकाला जाता है टी सेकेंड में। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि पहले ये फील्ड के अंदर थी तो फ्लक्स रहा होगा और फाइनल फ्लक्स जीरो हुआ होगा। इसका मतलब ये है कि आप कहोगे कि फाई इनिशियल आएगा N B A cos theta, तो फाई इनिशियल कितना बनेगा एन पचास, B two into ten to the power minus two, A hundred into ten to the power minus four, सही है। और सर कॉस थीटा, तो भैया थीटा आएगा जीरो, पर सर इसने तो राइट एंगल लिखा है, भैया कॉइल राइट एंगल पे है तो एरिया जीरो डिग्री बनाएगा। Coil is on right angle to the magnetic field, तो इसका मतलब एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर के बीच का एंगल जीरो डिग्री रहने वाला है। यस और नो? बस। तो अब यहाँ देखो पचास दूना सौ तो ये कट जाएगा, तो फाई इनिशियल आ रहा है ten to the power minus two weber, ठीक है। फाई फाइनल क्या हो जाएगा? फाई फाइनल बराबर आएगा जीरो, क्योंकि आपने क्या कर लिया है, कॉइल is removed.
Out of magnetic field. आपने कॉइल को भैया मैग्नेटिक फील्ड के बाहर निकाल लिया है। सो, आपको क्या चाहिए था? डेल्टा टी चाहिए था। सो देयरफॉर डेल्टा टी बराबर phi final minus five initial upon क्या था? ई एवरेज। और ई एवरेज कितना दिया है यार यहाँ पे? पॉइंट वन। ये आ गया पॉइंट वन। तो देख लो डेल्टा टी बराबर, तो ये आएगा पॉइंट हटेगा ऊपर जाएगा ten to the power minus one second, that is point one second. है क्या कहीं? देखो ये सारे ऑप्शन ध्यान से देखो, बिल्कुल ऐसे क्लोजर ऑप्शन दिए ताकि आप यहाँ पर गलतियाँ कर सको। पीवाईक्यू है, मैंने ईयर नहीं लिखा है। Does the year matters to you? क्या साल लिखना आपको ज्यादा मैटर करता है क्या? कि भैया हाँ सर नहीं, जब तक हमें ये नहीं पता लगेगा कि कौन से साल का सवाल है तब तक हम नहीं करेंगे, ऐसा है क्या कहीं आपके साथ में? नहीं ना। क्या आप देख पा रहे हैं? यही घुमा फिरा के पूछा जा रहा है। बिल्कुल। चलो आगे का सवाल और होगा। हाँ, यहाँ आ रहा है Lenz law. Lenz law, sir Lenz law आ रहा है, ये तो हमने पढ़ लिया था ना सर लेंज लॉ। यस बेटा जी, आपने लेंज लॉ ही पढ़ा हुआ है, लेकिन एक्चुअली में कहानी ये है कि यहाँ जो हम लेंज लॉ की जो बात कर रहे हैं वो है बेसिकली आपको कुछ चीजें बतलाने के लिए। जैसे मैं यहाँ पर आपको सवाल के थ्रू ही पहले समझाता हूँ। देखो ये एक सवाल है, इसका फॉलोइंग फिगर कहाँ गया? If current is increasing at a constant rate and direction induce EMF in the coil for the following figure. एक बार देख लें तो बाकी के में भी है कि डायग्राम, मतलब सबका ही फिगर उड़ गया क्या? एक यहाँ पे तो ये है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। हो सकता है देखो जब मैं क्या सवाल कौन कौन से करवा पाऊँगा, भाई आ जा। देखो कहानी ये है कि लेंज लॉ कहता है E बराबर minus D phi by D T. तो जो अभी तक हमने जो सवालों को सॉल्व किया था वो किया था फैराडेज लॉ से। लेंज लॉ क्या कहता है? लेंज लॉ कहता है कि EMF induce in the coil, EMF और करंट।
induced in the coil, अभी और भी मुझे सवाल करवाने हैं इस पे, in the coil will be in such a way that it will oppose the cause which has produced it. तो ये उस कारण का विरोध करेगी जिसने इसे प्रोड्यूस किया है। तो अब मैं चाहता तो मैं इस लेंज लॉ के सवालों की जगह आपको सिंपल सिंपल पहले सवाल और करवाता, लेकिन मैं यहाँ पर पहले चाहता हूँ कि कुछ बेसिक चीजें आप देखो। इसका जो फिगर होगा वो 99% केस में ये वाला फिगर आने वाला है, ठीक है। ये फिगर क्या है कि भैया देखो इसमें करंट है I, anti clockwise clockwise both वगैरह जो पूछा है, no current will be induce, मतलब ये इसकी बात कर रहा है, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज तो उसी में हो सकता है। और फ्लक्स के लिए आपको कुछ एरिया होना जरूरी है, वायर का तो एरिया नहीं आएगा। तो कुछ ऐसे सवाल हैं जिनको हमें यहाँ पर टैकल करना, ठीक है। ये कह रहा है कि यदि इस वायर में से कांस्टेंट रेट पे करंट आपका बढ़ रहा है तो direction of induce EMF in the coil क्या होगी? इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस करंट। तो ईएमएफ बोले या करंट बोले, बेसिकली यहाँ पर ईएमएफ की जगह होना चाहिए था वर्ड क्या? करंट। क्या होना चाहिए था? करंट। तो ये आपको अपने आप से ही सोचना है, ठीक है भैया, मान लेते हैं। अब आप देखिए इस वायर के कारण, देखो मैं सॉल्यूशन के लिए दोबारा से डायग्राम बना रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए कि भैया वो क्वेश्चन का डायग्राम था, ये है आपका ऐसा। तो सोचो ये आपका करंट है और ये बढ़ रहा है, लेकिन बढ़ने से पहले सोचो इस कांस्टेंट करंट के कारण इस कॉइल में जो मैग्नेटिक फील्ड है क्या ऐसे आएगा, आएगा या नहीं आएगा? बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट चल रहा है। कांस्टेंट करंट के कारण magnetic field, magnetic field at centre of coil, तो भैया वो आएगा आपका इस वाली डायरेक्शन में। अब सोचो यदि करंट बढ़ेगा तो क्या इस वाली डायरेक्शन का मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा? आपने बोला सर जी हाँ बढ़ेगा। अब लेंज लॉ के अनुसार यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस होगा और यदि कॉइल कंप्लीटेड है तो इसमें करंट इंड्यूस होगा। अब इसमें जो करंट इंड्यूस होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा कि वो उस कारण का विरोध करेगा जिसने इसे प्रोड्यूस किया है, वो उस कारण का विरोध करेगा जिसने इसे उत्पन्न किया है। तो मतलब according to Lenz law, According to Lenz law क्या होना चाहिए? होना ये चाहिए कि भैया या तो ये वाली डायरेक्शन का मैग्नेटिक फ़ील्ड डिक्रीज हो, या फिर ये वाली डायरेक्शन में मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या हो जाए, बढ़ जाए। क्योंकि आपको क्या करना है, विरोध। और करंट क्यों हो रहा है? करंट आ रहा है ये वाले मैग्नेटिक फ़ील्ड के बढ़ने के कारण, क्रॉस वाला। भाई देखो ना ऐसे, ये करंट गया, ये मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन, ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड बढ़ने के कारण ऐसा हो रहा है। तो हमें या तो इसे घटाना होगा या इस वाले को बढ़ाना होगा, दोनों में से एक काम यहाँ पर करना होगा। तो बताओ कौन सा काम करना आसान है? घटाना आसान नहीं है, हमेशा बढ़ाना आसान है। It is easy, easy peasy, not this, ये आसान है। तो ये कैसे आ सकता है? तो भैया ये तो है ही नहीं। इनिशियली यदि आप देखोगे तो इनिशियली ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या है? ज़ीरो है। लेकिन सोचो यदि मैं यहाँ पर if anti clockwise current flow, यदि एंटी क्लॉकवाइज करंट फ्लो होगा तो भैया ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड आ सकता है। यदि आपका एंटी क्लॉकवाइज करंट फ्लो हो जाए तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड आ सकता है। तो इसी को फॉलो करते हुए यहाँ पर जो करंट आएगा वो आएगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब इसके पीछे जो तीन चार सवाल दिए गए हैं वो इसी बेसिस पर दिए गए हैं। मतलब अब आप देखिए यहाँ पर एक सवाल लिखा है, लिखा है डायग्राम नहीं दिख रहा है, वो यही वाला डायग्राम है, इसमें डिक्रीजिंग लिखा है क्या? देखो डिक्रीजिंग, ये वाला, ये। अब आप बताओ कैसे करना है फटाफट। तो आप देखिए सॉल्यूशन में यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, समझना जरा। ये है वायर आई और ये इसके पास में। तो देखो इनिशियली ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड होगा। अब करंट यदि डिक्रीज हो रहा है तो it implies ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। लेंज लॉ क्या बोलेगा? लेंज लॉ क्या बोलेगा कि भैया आपके पास में दो तरीके हैं, या तो इस वाले मैग्नेटिक फ़ील्ड को बढ़ा लो या फिर ये वाले मैग्नेटिक फ़ील्ड को कम करो, बराबर है। क्योंकि आपको क्या करना है, उस कारण का विरोध करना है जिसने इसे उत्पन्न किया, इसे मतलब इंड्यूस करंट को। तो भैया ये जो इंड्यूस करंट आ रहा है वो क्यों आ रहा है? क्योंकि ये करंट बढ़ने के कारण ये मैग्नेटिक फ़ील्ड बढ़ रहा है।
और यदि ये करंट घट रहा है तो इसके कारण ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड घट रहा है। तो चूँकि मैग्नेटिक फ़ील्ड घट रहा है तो मतलब मैग्नेटिक फ़ील्ड चेंज हो रहा है। मैग्नेटिक फ़ील्ड चेंज हो रहा है मतलब फ्लक्स चेंज हो रहा है। तो फ्लक्स के चेंज होने के कारण यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है और चूँकि कॉइल कंप्लीट है तो यहाँ पर इंड्यूस करंट आ रहा है। तो अब मैंने आपको क्या बताया, क्या आसान होता है, बढ़ाना या घटाना? तो भैया ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड बढ़ाना आसान है। यस और नो। तो इसको कैसे बढ़ाया जा सकता है? इसको बढ़ाने का तरीका है कि भैया यदि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट को बढ़ाया, करंट फ्लो हो जाए तो ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा। इस तो इस वाले सवाल में आंसर आएगा ये वाला, ठीक है। इसके बाद में दो और सवाल दिए होंगे जिसमें करंट नीचे होगा, अच्छा नहीं दिया है। आप बुकलेट के अंदर में जाके देखना, आपको ऐसे बहुत सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे। मैं और भी लूँगा, डोंट वरी अबाउट it, सारे टाइप के वैरायटी लूँगा, लेकिन अभी नहीं, अभी मैं मैक्सिमम उस पर थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर एक मैं इंपॉर्टेंट नोट जरूर आपको लिखवाना चाहता हूँ। इंपॉर्टेंट नोट, आपको क्या करना है, to find direction of induce current. आपको क्या करना है, सोचना कैसे है, कैसे सोचना है। यदि ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड डिक्रीज हो रहा है तो भैया आपको इसी वाले मैग्नेटिक फ़ील्ड को इंक्रीज करना है। इफ ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड डिक्रीज हो रहा है तो भैया इंक्रीज ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड। लेकिन यदि ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड इंक्रीज हो रहा है तो अब आपको इसे क्या करना पड़ेगा, या तो डिक्रीज करना पड़ेगा या ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड इंक्रीज करना पड़ेगा। और हम किसका चुनाव करेंगे, इसी का चुनाव करेंगे। फिर ऐसा हो जाए मान लो कि इफ ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड डिक्रीज हो रहा हो तो आपको क्या करना है, इंक्रीज करो यही वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड। हमेशा इंक्रीज पे ही फोकस करना है। लेकिन यदि ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड बढ़ रहा हो तो आपको क्या करना है, फिर ये वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या कर दो, इंक्रीज कर दो, काम खत्म। आपको हमेशा इंक्रीज पे ही फोकस करना है। ये बढ़ रहा हो तो ये बढ़ाना है, ये डॉट कम हो रहा हो तो डॉट को बढ़ाओ, क्रॉस कम हो रहा हो तो क्रॉस को बढ़ाओ। In short dot या क्रॉस कम हो रहा हो तो उसी डायरेक्शन में बढ़ा दो, और यदि बढ़ रहा हो तो अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ाओ। Is it clear to you और not? Yes और नो? देखो यहाँ पर एक सवाल दिया गया, बड़ा ही प्यारा सा सवाल है। A bar magnet is dropped in two cylindrical tubes vertically by keeping north pole in downward direction. When the tube is non-conducting, then the time to reach the bottom is T1. When the tube is conducting, then the time to reach the bottom is T2. The correct relation is, ये दो ऑप्शन एक जैसे नहीं लग रहे हैं, एक्चुअली एक ऑप्शन ऐसे होना चाहिए था, है ना, T1 less than T2, जो भी है ठीक है। कैसे आएगा? एक बार मैग्नेट इसको ड्रॉप किया दो सिलेंड्रिकल ट्यूब में वर्टिकली, तो देखो ये आपके पास में मान लेते हैं ये है एक सिलेंड्रिकल ट्यूब, तो भैया देखो ये आएगा ऐसे। आपने यहाँ पर बार मैग्नेट को रखा जिसका ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल। मैं मान लेता हूँ ये नॉन कंडक्टिंग ट्यूब है, अरे ठीक है। तो अब देखो ये वाली डिस्टेंस है आपके पास में एस, यस और नो। तो आपने इसको गिराया तो भैया इसमें जो टाइम लगा वो टाइम है टी वन। सब येलो रख लेता हूँ, ये टाइम है टी वन नॉन कंडक्टिंग के केस में। लेकिन जब आपने लिया इसे कैसा बेटा, कंडक्टिंग, सेम ट्यूब है लेकिन इस बार है आपकी कंडक्टिंग। ये आपने बार मैग्नेट को गिराया नॉर्थ पोल को नीचे करके, साउथ पोल को ऐसे करके, तो क्या होगा जब ये नीचे पहुँच रही है तो नीचे पहुँचने में टाइम लग रहा है टी टू। तो आपको ये बताना है कि सही रिलेशन क्या है, टी वन टी टू दोनों बराबर होंगे, इक्वल होंगे, अनइक्वल होंगे, कि डेटा ही इनसफिशिएंट है। समझो बेटा, देखो क्या है, ये है नॉन कंडक्टिंग, वो है कंडक्टिंग। तो जैसे ही बार मैग्नेट को गिराओगे तो ये नॉन कंडक्टिंग में तो कोई फर्क होगा नहीं, क्योंकि नॉन कंडक्टिंग है, उसमें कोई करंट इंड्यूस होना नहीं है, तो इसको तो छोड़ ही दो। इस पे आपको फोकस करना है कंडक्टिंग वाली पे। देखो होगा क्या, समझना। ये है आपके पास में ऐसे, तो जैसे ही आपकी बार मैग्नेट ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल आएगा, और ये है आपकी कंडक्टिंग, क्या है, कंडक्टिंग ट्यूब है। तो कंडक्टिंग ट्यूब है मतलब यहाँ पर एक तरह से आप ऐसे कह सकते हो कि ये एक सर्कुलर कॉइल जैसी हो गई। अब जब आप इसे गिराओगे तो ये नॉर्थ पोल के कारण यहाँ पर भी क्या बनेगा, नॉर्थ पोल जैसा बनेगा, क्योंकि ये इसका विरोध करेगी। तो मैग्नेट क्या हो जाएगी, स्लो। मैग्नेट क्या हो जाएगी, स्लो।
मैग्नेट क्या हो जाएगी? Will be slow. क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, एक अलग तरह का फोर्स बन जाएगा। क्यों फोर्स बन जाएगा? क्योंकि इसमें एक करंट इंड्यूस होगा और ये करंट इस प्रकार से इंड्यूस होगा कि ये उस कारण का विरोध करने लगेगा जिसने इसे प्रोड्यूस किया है, और ये इसका विरोध करेगा मतलब उसे आने से रोकेगा। क्योंकि इस कॉइल में जो करंट आया वो किसके कारण आया? इस नॉर्थ पोल के पास आने के कारण। एक्सपेरिमेंट नंबर 6.1 को आइडेंटिफाई करो, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आया था। तो भैया इस नॉर्थ पोल के पास आने के कारण ये सब लफड़ा हो रहा है, तो इसी लफड़े को ये क्या करने की कोशिश करेगा? दूर करने की कोशिश करेगा। तो कुछ ऐसा ही होगा और इसी को बस यहाँ पर इसने सॉर्ट आउट किया। ये इसका विरोध करेगा तो इसे पास आने से रोकेगा। अब जब चूँकि पास आने से रोकेगा तो मैग्नेट क्या हो जाएगी? स्लो। और यदि मैग्नेट स्लो हो जाएगी मतलब टाइम क्या होगा? Time will be more. Logical सवाल है। तो T2 बड़ा होगा, T1 छोटा होगा। T1 से तो हमें कोई मतलब ही नहीं है, वो तो नॉर्मल है। ये तो ऐसे मान लो प्लास्टिक की टाइट ट्यूब में गिराया तो ये सीधा सीधा गिर के नीचे यहाँ पर पहुँच जाएगा। लेकिन भैया इस वाले केस में यहाँ पर क्या हो जाएगा? ज्यादा टाइम लगेगा कंडक्टिंग के केस में। कौन से? कंडक्टिंग के केस में। ठीक है, यस और नो। क्या कोई दिक्कत होगी यहाँ पर? मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए, मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। यस और नो। ठीक है, देखो अभी तक हमने थोड़ा बहुत लॉज को पढ़ा, थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स की मैंने वैरायटी वगैरह सब कुछ करवाई है, लेकिन हमारा जो मोर एम्फेसिस होगा अभी और थोड़ा पढ़ना है लेंज लॉ को, और थोड़ी सी चीजें समझनी है, और थोड़ा सा डायरेक्शन का खेल हमें समझना है, तभी आपका प्रॉपर जो है ये टॉपिक कंप्लीट माना जाएगा। तब तक मैं इसे कंप्लीशन की श्रेणी में नहीं लिखूँगा, मैं नहीं मानूँगा कि ये कंप्लीट हुआ है। ठीक है, तो थोड़ा और इस पे प्रैक्टिस करना बाकी है, क्योंकि टाइम काफी हो चुका है, तो हम इस लेक्चर को यहीं पे स्टॉप कर रहे हैं। अदरवाइज मेरे पास सवाल तो अभी भी और हैं, ठीक है, अभी भी और सवाल है, लेकिन क्या होता है ना, ड्यूरेशन का भी ध्यान रखना होता है, इसलिए मैं इस लेक्चर को यहाँ पर स्टॉप कर रहा हूँ। अदरवाइज मैं यहाँ पर और भी इसमें आगे प्रोसीड कर सकता था, लेकिन कोई बात नहीं, कभी समय को भी हमें सम्मान देना चाहिए, आप लोग भी थक जाते होंगे। तो आज के लेक्चर को यहीं पे समाप्त करते हैं बेटा। तो thank you so much, that's it for today. आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात फिर से होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।